नमस्कार दोस्तों, please subscribe online study kingdom channel and press all notification bell icon to get new video updates. Thank you.
नमस्कार दोस्तों, online study kingdom चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इसी वीडियो में speedy current affairs वार्षिकांक 2021 की जो बुक है उसमें का हम लोग यहाँ पर मंथली current affairs January का जो है वो कवर करेंगे, January का पूरा, ठीक है, वन लाइनर के फॉर्म में। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन है, 1 January 2021 को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई के नए उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो इनका नाम है राजीव शुक्ला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 January 2021 को किस प्रसिद्ध संतूरवादक को 2020 के राष्ट्रीय तानसेन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो पंडित सतीश व्यास। 1 January 2021 को यूके की संस्था the Centre for Economics and Business के अनुसार भारतीय अर्थव्यवस्था का विश्व में कौन सा स्थान है? तो याद रखना आपको सिक्स्थ नंबर है, यानी छठा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1 January 2021 को झारखंड सरकार ने किसानों के कितने रुपए तक के कृषि ऋण को माफ़ करने का निर्णय लिया है? तो ये अमाउंट आपको याद रखना है पचास हज़ार रुपये, ठीक है। कुल आवंटित राशि इंपॉर्टेंट नहीं है, आप देख सकते हैं। अमाउंट आपको याद रखना है कि पचास हज़ार रुपये तक के ऋण को, जो कृषि लोन है उसको माफ़ करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1 January 2021 को डब्ल्यूबीएफ ने सट्टेबाजी छेड़खानी के आरोप में किस रूसी बैडमिंटन खिलाड़ी पर 5 साल के लिए प्रतिबंध लगाया है? इनका नाम है निकिता खाकीमोव। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1 January 2021 को डीआरडीओ की साइंटिस्ट ऑफ द ईयर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? इनका नाम है हेमंत कुमार पांडे। 2 January 2021 को सुगमता से व्यापार सुधारों को अपनाने वाला देश का छठा राज्य कौन सा बन गया है? तो राजस्थान। 2 January 2021 को किस निगरानी पोत को भारतीय तटरक्षक बल में शामिल कर लिया गया है? सुजीत, इसका नाम है सुजीत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2 January 2021 को डॉक्टर नरेंद्र दाभोलकर मेमोरियल अवार्ड से किसी सम्मानित किया गया है? इनका नाम है कि वीरमणि। 2 January 2021 को ग्लोब सॉकर अवार्ड से किसी सदी का बेस्ट फुटबॉलर चुना गया है? इनका नाम है क्रिस्टियानो रोनाल्डो, फेमस पर्सनालिटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2 January 2021 को अमेरिकी संसद ने बहुप्रतीक्षित कितने सौ अरब डॉलर का कोरोना वायरस महामारी सहायता पैकेज कानून पारित किया है? 900 अरब डॉलर। 2 January 2021 को किस देश की नौसेना ने आधिकारिक रूप से पनडुब्बी आईएनएस सिंधु बीरू को प्रतिस्थापित किया है? तो ये पुराना current affairs है, ये 2 January को जो है इसको प्रतिस्थापित कर दिया है, ठीक है। इसके पहले क्वेश्चन बन रहा था कि किसको जो है ये प्रतिस्थापित किया जाएगा, तो ये जो है म्यांमार कंट्री को, ठीक है।
दो January 2021 को एशियाई विकास बैंक ने पूर्वोत्तर राज्य में शहरी क्षेत्रों और पर्यटन के विकास हेतु त्रिपुरा सरकार को कितने करोड़ रुपए का ऋण देने की घोषणा की है? तो इक्कीस सौ रुपये, ठीक है, कितना है? इक्कीस सौ करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन January 2021 को कितने भारत बायोटेक की स्वदेशी निर्मित corona vaccine that is Covaxin एवं कोविशील्ड को देश में आपात इस्तेमाल की अनुमति दी है? तो भारतीय औषधि महानिदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन January 2021 को सावित्रीबाई फुले की एक सौ नब्बेवीं जयंती मनाई गई, वे क्या थीं? तो वे देश की पहली महिला शिक्षक थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन January 2021 को वर्ष 2020 में दूरदर्शन और आकाशवाणी की रिकॉर्ड वृद्धि जो है कितनी दर्ज की गई है? तो छः अरब मिनट तक, हंड्रेड परसेंट से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन January 2021 को मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश के पद पर शपथ जो है वो ग्रहण किया है, तो यह है न्यायमूर्ति मोहम्मद रफ़ीक। चार January 2021 को विश्व ब्रेल दिवस किसकी जन्मदिन की स्मरण के रूप में मनाया जाता है? तो ये जो स्मरणोत्सव जो मनाया जाता है इनका नाम है लुई ब्रेल, ठीक है। तो विश्व ब्रेल दिवस जो है लुई ब्रेल दिवस के जो जो है इनके जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। चार January 2021 को हरियाणा में पहला वाहन ई चार्जिंग स्टेशन किस स्थान पर शुरू किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो इसका स्थान का नाम है पंचकूला। चार January 2021 को न्यायमूर्ति संजीव बनर्जी किस उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण किया है? तो यह है मद्रास उच्च न्यायालय के। चार January 2021 को गुजरात हाई कोर्ट के नए जज के रूप में किसने शपथ ली है? तो इनका नाम है न्यायमूर्ति that is जज हैं, तो जज इन जज का नाम क्या है? विनीत कोठारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार January 2021 को गंगा घाटी में लाल पहाड़ी की खुदाई में किसी पहाड़ी पर पहला बौद्ध स्तूप जो है किस स्थान पर मिला है? इसका नाम है लखीसराय। किस स्टेट में है? बिहार में, ठीक है। तो most important point. Next question है, चार January 2021 को आठवीं बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद that United Nation Security Council में अस्थायी सदस्य के तौर पर दो साल का कार्यकाल किस देश ने शुरू किया है? तो यह भारत है, ठीक है। काफ़ी पुराना क्वेश्चन भी है ये। तो इसका जो कार्यकाल होगा यह January 2021 से लेकर के दिसंबर 2022 तक दो साल के लिए है। किसके रूप में? अस्थायी सदस्य के तौर पर। आप कमेंट करके बताइए कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के जो परमानेंट जो मेंबर हैं वह कौन-कौन कंट्री हैं। पांच कंट्री हैं, पांच कंट्री के नाम आप कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँच January 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस पाइपलाइन को राष्ट्र को जो है वो समर्पित किया है? इस पाइपलाइन का जो नाम है वह कोची मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन। 5 January 2021 को रेलवे ने माल की बुकिंग के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की है? तो यह है समर्पित पोर्टल। तो यह दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, कोची मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन प्लस समर्पित पोर्टल। नेक्स्ट क्वेश्चन, 5 January 2021 को अमेरिका ने किस बैंक पर 85 लाख डॉलर का जुर्माना लगाया है? तो यह है फ्रांसीसी bank. Important point. Next question, 5 January 2021 को म्यांमार that is Burma सरकार ने अपना सर्वोच्च धार्मिक उपाधि that is अग्ग महारथा गुरु ने किसे देने की घोषणा की है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, इनका नाम है ए वी ज्ञानेश्वर, ठीक है, जो कि बर्मा मंदिर की जो है मठाधीश हैं और कुशीनगर उत्तर प्रदेश है। 5 January 2021 को नीति आयोग आकांक्षी जिलों की ताज़ा रैंकिंग में किस जिले को पहला स्थान मिला है? इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो यह रामगढ़ डिस्ट्रिक्ट है झारखंड स्टेट का। 6 January 2021 को आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की पद जो है शपथ किसने जो है ली है? तो इनका नाम है न्यायमूर्ति अरूप कुमार गोस्वामी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 6 January 2021 को दूसरी बार अमेरिकी संसद प्रतिनिधि सभा का स्पीकर किसे नियुक्त किए गए है? तो इनका नाम है नैन्सी पेलोसी। नेक्स्ट पॉइंट, 6 January 2021 को भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल की प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक that is मानवाधिकार का पदभार संभाला है? तो ये है मेजर जनरल गौतम चौहान। 6 January 2021 को किस राज्य सरकार ने बर्ड फ्लू के कारण एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस की बढ़ती प्रकोप के कारण आपदा जो है वो घोषित किया है? तो केरल सरकार ने। 6 January 2021 को आरबीआई ने किस फाइनेंस कंपनी पर 2.5 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो यह है बजाज फाइनेंस लिमिटेड। 6 January 2021 को विश्व व्यापार संगठन में भारत की 7वीं व्यापार नीति की समीक्षा की गई। इससे पहले छठी समीक्षा रिपोर्ट किस वर्ष जारी की गई थी? तो पहली जो समीक्षा रिपोर्ट जारी की गई थी वर्ष 2015 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 6 January 2021 को किस राज्य का मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का जन्मदिन पड़ता है? तो ये जो है 6 January को किसका है? हिमाचल प्रदेश की। तो आपको इतना याद रखना है कि हिमाचल प्रदेश की मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर हैं। आरआरबी एनटीपीसी में यह क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। 7 January 2021 को राजस्थान में उत्तर पश्चिम रेलवे के अधीन अजमेर मंडल की मदार रेखा खंड तक रेलवे फ्रंट कॉरिडोर परियोजना का शुभारंभ किसने किया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
सात से तेरह January 2021 तक किस रेलवे ने अपनी सभी मंडलों में कंपोनेंट प्रदर्शनी आयोजित किया है? यह है पश्चिम रेलवे। सात January 2021 को वित्तीय वर्ष that is financial year 2020-21 में देश का सकल घरेलू उत्पाद that is gross domestic product कितने गिरावट का अनुमान लगाया गया है? तो यह पॉइंट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है, सेवन पॉइंट सेवन प्रतिशत है। सात January 2021 को नालको कारोबार विस्तार की योजना में वर्ष 2017 से 2028 तक कितने रुपए जो है वो निवेश करेगी? तो तीस हजार करोड़ रुपए। सात January 2021 को केंद्र सरकार ने किस केंद्र शासित राज्य को औद्योगिक विकास के लिए अट्ठाईस हजार चार सौ करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो यह है जम्मू कश्मीर। सात January 2021 को उत्तराखंड उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश के पद पर किसने शपथ लिया है? तो इनका नाम है न्यायमूर्ति राघवेंद्र सिंह चौहान। सात January 2021 को भारत की दो सौ निन्यानवे टेस्ट क्रिकेट जो खिलाड़ी कौन बने हैं? तो यह है नवदीप सैनी। ठीक है। सात January 2021 को एस बी आई ने किसके साथ जो है वो लॉन्च किया है? इसका नाम है को ब्रांडेड रुपे डेबिट कार्ड। तो किसके साथ लॉन्च किया है? Indian oil. आठ January 2021 को विराट कोहली और सचिन तेंदुलकर को पीछे छोड़कर टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज सेंचुरी किसने बनाया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, इनका नाम है स्टीव स्मिथ, ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आठ January 2021 को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की किस भतीजी का निधन हो गया? तो इनका नाम है प्रोफेसर चित्रा घोष। आठ January 2021 को भुवनेश्वर में देश की सबसे पह-, देश के पहले फायर पार्क का ऑनलाइन लोकार्पण किसने किया है? तो देश का पहला फायर पार्क है कहाँ पर? भुवनेश्वर उड़ीसा में। इसका जो लोकार्पण किया गया है उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के द्वारा। आठ January 2021 को दुबई में कोरोना वैक्सीन लगवाने वाली पहली बॉलीवुड सेलिब्रिटी कौन बनी है? ये है शिल्पा शिरोडकर। किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने पब्लिक पेज से लाइक बटन हटा दिया है? तो यह फेसबुक ने। ठीक है। आठ January 2021 को किस बैंक ने मकान कर्ज पर पॉइंट थ्री प्रतिशत ब्याज दर घटाई है? तो ये है भारतीय स्टेट बैंक। भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई की स्थापना कब हुई थी, किस ईयर में हुई थी, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, आप कमेंट करके बताइए। देखिए यह क्वेश्चन एसबीआई की स्थापना कब हुई थी यह भी एनटीपीसी में पूछा जा चुका है। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आठ January 2021 को अमेरिका में संविधान 25वें संशोधन की चर्चा जो है, यह संशोधन मुख्य रूप से किससे संबंधित है? तो यह राष्ट्रपति को पद से हटाने से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने सभी 22 भारतीय अधिकारी भाषाओं में डोमेन नेम उपलब्ध कराने की घोषणा की है? तो ये है डॉट इन। 8 जनवरी 2021 को सी I S F का महानिदेशक का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो यह है सुबोध कुमार जायसवाल। सी I S F की स्थापना कब हुई थी? आप कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 9 जनवरी 2021 को किस थीम के साथ 16वां प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया है? तो जो 16वां प्रवासी दिवस है 9 जनवरी को मनाया गया है। इसकी थीम क्या है? तो आत्मनिर्भर भारत में योगदान। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 9 जनवरी 2021 को दुनिया का सबसे लंबी हवाई रूट सैन फ्रांसिस्को से बेंगलुरु के बीच एयर इंडिया का Boeing seven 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 that is triple seven का उड़ान पहली बार किस महिला पायलट ने भरी है? तो इनका नाम है captain Zoya Agarwal. Most important point. Next question है कि 9 जनवरी 2021 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने देश का किस सहकारी बैंक को वाणिज्यिक बैंकिंग लाइसेंस की मंजूरी दी है? तो यह है Shivalik Mercantile Cooperative Bank. Next question, 9 January 2021 को I A S, I P S व I F O S that is Indian Forest Services का किस केंद्र शासित प्रदेश कैडर को A G E M U T that is Arunachal Pradesh, Goa, Mizoram और केंद्र शासित प्रदेश में जो है विलय कर दिया है? तो यह जम्मू और कश्मीर कैडर को। ठीक है। 9 जनवरी 2021 को दीनबंधु सर छोटू राम की पुण्यतिथि है। तो वह जो है दीनबंधु सर क्या थे? तो ये किसान गरीबों की मसीहा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 9 जनवरी 2021 को माधव सिंह सोलंकी का निधन हो गया। तो वह किस राज्य की पूर्व मुख्यमंत्री थे? यह गुजरात के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। 9 जनवरी 2021 को किस राज्य का लघु सूक्ष्म एवं मध्यम उद्यम that is M S M E विभाग को Atlas award of digital excellence से नवाजा गया है? तो यह उत्तर प्रदेश स्टेट को। 10 जनवरी 2021 को विश्व हिंदी दिवस मनाया गया, परंतु राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको याद रखना है कि जो राष्ट्रीय हिंदी दिवस है वह हर साल 14 सितंबर को मनाया जाता है, जबकि विश्व हिंदी दिवस हर साल 10 जनवरी को मनाया जाता है। 10 जनवरी 2021 को किस राज्य में धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम 2020 लागू किया गया है? तो यह है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10 जनवरी 2021 को कोविड नाइन्टीन से विश्व में सबसे ज़्यादा मौतें होने वाली पहली राज्य कौन है? तो ये जो पहला राज्य है वह है महाराष्ट्र, जिसमें कि पचास हज़ार से ज़्यादा मौतें जो है वो रिकॉर्ड की गई हैं।
10 January 2021 को विश्व में ट्विटर पर सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाले पदस्थ राजनेता कौन बने हैं? तो ये भारत की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, जो कि छः करोड़ सैंतालीस लाख फॉलोअर हैं ट्विटर पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 January 2021 को अमेरिका ने किस देश के साथ राजनयिकों की आपसी संपर्क बहाली पर लगी सभी प्रतिबंध हटा लिए हैं? तो ताइवान के हैं। ठीक है, 10 January 2021 को किस देश की सेना ने स्वदेशी रूप से विकसित guided multi launch rocket system that is Fateh one का सफल जो है वह उड़ान परीक्षण पूरा किया है? तो यह पाकिस्तान। तो आपको याद रखना है कि जो फतेह वन ये परीक्षण किया है, ये गाइडेड मल्टी लॉन्च रॉकेट है, ये जो है पाकिस्तान का है। ठीक है, तो आपको याद रखना है। 11 January 2021 को इक्यानवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में कंट्री इन फोकस किस देश पर होगा? इस देश का नाम है बांग्लादेश। ठीक है, जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है जो कि 11 January 2021 को होगा हुआ और इसमें जो है इक्यानवा जो है यह भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव था। इस महोत्सव में जो कंट्री इन फोकस देश था वो कौन था? तो आपको याद रखना है बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, 11 January 2021 को जीएसटी मुआवजे में कमी को पूरा करने के लिए सतत ऋण के रूप में 6000 करोड़ रुपए जो है यह कौन सी किस्त जो है यह जारी किया गया है? तो यह है ग्यारहवीं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 11 January 2021 को भारत रत्न किस पूर्व प्रधानमंत्री का पुण्यतिथि पर देश ने नमन किया है? तो ये है लाल बहादुर शास्त्री। 11 January 2021 को गृह मंत्री अमित शाह ने किस खदानों की संचालन हेतु सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम की शुरुआत की है? तो यह कोयला खदान से संबंधित है। अगर क्वेश्चन आता है कि सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम किस संबंधित, तो आपको याद रखना है कोयला खदान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 11 January 2021 को भारतीय बल्लेबाज ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सभी प्रारूपों में 100 छक्के लगाने वाला विश्व का पहला खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये हैं रोहित शर्मा। 11 January 2021 को आरबीआई ने किस बैंक का लाइसेंस जो है वो रद्द कर दिया है? तो ये है बसंत दादा नगरी सहकारी बैंक महाराष्ट्र। 11 January 2021 को वन प्लेनेट शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। पहला वन प्लेनेट समिट कब आयोजित किया गया था? तो वर्ष 2017 में। 12 January 2021 को श्री नितिन गडकरी ने खादी ग्रामोद्योग आयोग द्वारा विकसित विष रहित किस वॉल पेंट को लॉन्च किया है? तो यह है अभिनव पेंट, जो कि खादी प्राकृतिक पेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 12 January 2021 को स्वामी विवेकानंद की जन्मदिवस के अवसर पर राष्ट्र में जो है किस दिवस में मनाया जाता है? तो इसको सब लोग जानते हैं कि जो है राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। 12 January 2021 को हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में शीर्ष तीन स्थानों पर जापान, सिंगापुर, जर्मनी व कोरिया है। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि पहले नंबर पर जो हेनली पासपोर्ट इंडेक्स है उसमें जो है जापान नंबर वन पर है और सिंगापुर दूसरे नंबर पर है, जबकि भारत का स्थान पचासवें नंबर पर है। कितना है? 85 रैंक है। ठीक है, हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 12 January 2021 को उच्चतम न्यायालय ने नई कृषि बिल पर तत्काल रोक लगाकर कितने सदस्य विशेषज्ञों की समिति गठित किया था? तो ये काफ़ी न्यूज़ में भी था, ये चार सदस्य थे। बाकी आपने सुना होगा न्यूज़ में कि एक ने जो है इन्होंने इस समिति से जो है वो रिजाइन कर दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 12 January 2021 को भारतीय नौसेना ने किस अभ्यास में पूरे 7516 किलोमीटर की समुद्री तट पर अभ्यास किया है? तो यह है तटीय रक्षा अभ्यास। इस अभ्यास का नाम है सी विजिल 21। तेरह January 2021 को इक्यानवे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव किस फिल्म निर्माता की श्रद्धांजलि के रूप में जो है वो that is Charulata 1964, Ghare Baire 1984, Pather Panchali 1955, शतरंज की खिलाड़ी 1977 और सोनार कला 1974 फिल्मों का प्रदर्शन जो है वो किया जाएगा। तो ये इनका जो नाम है फिल्म निर्माता ये हैं सत्यजीत रे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरह January 2021 को व्यावसायिक सुगम्यता सुधार करने वाला आठवां राज्य कौन बना है? तो यह है केरल स्टेट। तेरह January 2021 को केंद्र सरकार ने वायुसेना के लिए स्वदेशी 83 तेजस लड़ाकू विमान किससे खरीदने की मंजूरी दी है? तो यह है Hindustan Aeronautics Limited that is E H A L. Next question, तेरह January 2021 को अमेरिका ने किस देश को आतंकवाद प्रायोजित करने वाले देशों की सूची में शामिल किया है? तो अमेरिका ने किसको शामिल किया है? इस कंट्री का नाम है क्यूबा। इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदह January 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो यह जो है भूतपूर्व सैनिक दिवस के रूप में मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौदह January 2021 को देश में पहली एयर टैक्सी सेवा कहाँ शुरू हुआ है? तो आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि देश में पहली जो एयर टैक्सी सेवा शुरू की गई है वह हिसार से चंडीगढ़ के बीच स्टार्ट की गई है। चौदह January 2021 को पोंगल that is Tamil Nadu में, उत्तरायण जो कि गुजरात से संबंधित है, वहीं भोगाली बिहू जो कि असम और पौष संक्रांति पश्चिम बंगाल में मनाया गया। इस त्यौहार को देश में किस त्यौहार के नाम से जाना जाता है? तो यह मकर संक्रांति। ठीक है, तो मकर संक्रांति जो है अलग अलग स्टेट में अलग अलग नामों से जानी जाती है, जैसे कि तमिलनाडु में जो है पोंगल, गुजरात में जो है उत्तरायण और असम में भोगाली बिहू, पौष संक्रांति पश्चिम बंगाल जो है मकर संक्रांति इस अलग अलग नाम से जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 14 January 2021 को अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स भुवनेश्वर ने तीसरी बार किस पुरस्कार को जीता है? यह है कायाकल्प पुरस्कार। 14 January 2021 को भारत की पहली स्वदेशी machine pistol ASEMI किसने बनाई है? यह है DRDO के द्वारा इसको विकसित किया गया है। 14 January 2021 को किस निगम का 75वां स्थापना दिवस मनाया गया है? भारतीय खाद्य निगम। भारतीय खाद्य निगम की स्थापना कब हुई थी? आप कमेंट में जरूर जो है बताइए। 14 January 2021 को देश में किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो यह थल सेना दिवस है। तो हर साल थल सेना दिवस 15 January को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन बनता है कि भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? आपको याद रखना है 15 January, ठीक है। तो यह थल सेना दिवस या भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 15 January को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 January 2021 को प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का तीसरा चरण देश भर में कितने जिलों में शुरू किया गया है? तो 600 जिलों में। 15 January 2021 को श्री राम मंदिर निर्माण के लिए किसने पाँच लाख एक हज़ार रुपये का पहला चंदा दिया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, तो इनका नाम है श्री रामनाथ कोविंद, जो कि भारत की वर्तमान में राष्ट्रपति हैं। 15 January 2021 से 27 February 2021 तक दो अभियान में किस मंदिर निर्माण का संग्रह अभियान चलाया गया है? तो यह है श्री राम मंदिर निर्माण। 15 January 2021 को बिहार बिजली कंपनी द्वारा बनाई गई किस ऐप को केंद्र सरकार ने देश के लिए लॉन्च किया है? तो यह है बिहार बिजली smart meter app. Next question, 16 January 2021 को विश्व का सबसे बड़ा कोविड नाइन्टीन टीकाकरण का अभियान भारत में शुरू हुआ। यह टीकाकरण सबसे पहले कहाँ पर लगेगा? तो ये सबसे पहले आपको याद रखना है कि हेल्थ केयर वर्कर्स को सबसे पहले वरीयता दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 January 2021 को भारत में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का फेज यानी पहला जो चरण जो है वह शुरू हुआ है। तो आपको याद रखना है 16 January 2021 को पहला चरण जो है स्टार्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 16 January 2021 को दुनिया का सबसे बड़ा किस टीकाकरण अभियान को जो है चलाया गया है? तो कोविड नाइन्टीन टीकाकरण। 16 से 24 January 2021 तक किस महोत्सव में सिनियरली मोस ढाका अंडर कंस्ट्रक्शन मेघ मल्हार एवं सिम्बोधुली फिल्मों का प्रदर्शन किया गया है? तो इक्यानवीं भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 16 January 2021 को हिमांशु पांड्या का निधन हो गया। तो पूछा जा रहा है कि हिमांशु पांड्या जो है वो कौन थे? तो ये फेमस भारतीय क्रिकेटर दर्ज हार्दिक पांड्या और कुणाल पांड्या के पिता थे। 16 January 2021 को जनजातीय मामलों के मंत्रालय को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसे जो है स्कॉच चैलेंजर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। 17 January 2021 को कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा दुनिया का सबसे शक्तिशाली रॉकेट लॉन्च किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, नासा के द्वारा। 17 January 2021 को कोरोना वायरस के खिलाफ टीकाकरण अभियान देश के कितने टीकाकरण केंद्रों पर टीके लगाए गए? तो 3351 टीका केंद्र। 17 January 2021 को देश के किस राज्य में सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन टीकाकरण केंद्रों पर टीका लगाए गए हैं? तो आपको याद रखना है आंध्र प्रदेश में कितने केंद्र? 332 टीका केंद्र। 17 January 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को देश के विभिन्न क्षेत्रों से रेल सिस्टम पर जो जोड़ने के लिए कितने ट्रेनों को जो है झंडी दिखाकर रवाना किया है? तो 8 ट्रेनों को। देखिए स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को जो वहाँ का जो मूर्ति जो बनी है, स्टैच्यू जो बनाया गया है, वह किसके द्वारा बनाया जा चुका है? तो ये भी एग्जाम में आरआरबी एनटीपीसी के एग्जाम में पूछा जा चुका है। ठीक है, 17 January 2021 को बिहार राज्य की किस पर्वत पुरुष की बानवीं जयंती है? तो आपको याद रखना है ये है दशरथ मांझी। ठीक है, 17 January 2021 को सशस्त्र सीमा बल की किस वाहिनी की स्थापना दिवस मनाया गया था? तो ये जो है 40वीं वाहिनी का। 17 January 2021 को अमेरिका का जो बाइडन प्रशासन में कितने भारतवासियों को नामित अहम जिम्मेदारी दी गई है? तो जो बाइडन जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, वो उनकी प्रशासन में जो भारतवंशियों का जो नामित अहम जिम्मेवारी है उसमें 13 महिलाओं समेत 20 भारतवंशी यानी जो भारत के जो मूल निवासी हैं वह जो है टोटल आपको याद रखना है 20 हैं, जिसमें कि 13 महिलाएं शामिल हैं। 17 January 2021 को पद्म विभूषण 2018 से सम्मानित किस भारतीय शास्त्रीय संगीतकार का निधन हो गया? तो इनका नाम है उस्ताद मुस्तफ़ा खान। नेक्स्ट क्वेश्चन, 17 January 2021 को भारत रत्न एम जी रामचंद्रन की जयंती है, यानी जयंती हो चुकी क्योंकि 17 January भी कंप्लीट हो चुका है। तो वह किस राज्य की पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो आपको याद रखना है तमिलनाडु। 18 January 2021 को देश में किस दिवस को जो है ये मनाया गया? तो महिला किसान दिवस जो है हर साल 18 January 2021 को मनाया जाता है। ठीक है, किसान आंदोलन भी चल रहे हैं तो आपको याद रखना है कि जो महिला किसान दिवस है वो हर साल 18 January को मनाया जाता है।
18 January 2021 को गुजरात सरकार ने किस नई नीति को लागू करने की घोषणा की है? तो यह है नई पर्यटन नीति। 18 January 2021 को थाईलैंड ओपन में खिलाड़ी जो भाग लेंगे ये हैं साइना नेहवाल और H S Prannoy. Next question, 18 January 2021 को कोविड नाइन्टीन से विश्व में अब तक कितने लोग संक्रमित हो चुके हैं? तो ये जो है नाइन पॉइंट थ्री एट करोड़ लोग से जो है ये ज़्यादा है। ठीक है, तो ये रिकॉर्ड है, बाकी कुछ रिकॉर्ड भी नहीं होते हैं, आप समझ सकते हैं। 18 January 2021 को कोविड नाइन्टीन से विश्व भर में कितने लोग जान गंवा चुके हैं? तो 20 लाख से ज़्यादा लोग। 18 January 2021 को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस माह का जो है शुभारंभ किया है? तो यह है सड़क सुरक्षा माह। ठीक है, आपको याद रखना है 18 January 2021 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19 January 2021 को संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस चीनी तेल कंपनी को आर्थिक ब्लैकलिस्ट में शामिल कर दिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो इस कंपनी का नाम है चीनी national overseas oil corporation. Next question, 19 January 2021 को रेल मंत्रालय ने लौह अयस्क से जुड़ी किस नई नीति को लागू करने की घोषणा की है? तो यह लौह अयस्क नीति 2021। 19 January 2021 को ऑस्ट्रेलिया में खेले गए 4 मैचों की test series Border Gavaskar trophy किसने जीती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो यह भारत जो है 2-1 से। 20 January 2021 को किस भारतीय सशस्त्र सेना ने 20 मिलियन डॉलर से स्विच ड्रोन खरीद के लिए किस भारतीय निजी कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है? तो यह है आइडिया फोर्ज मुंबई। 20 January 2021 को किसने अमेरिका के नए राष्ट्रपति का कार्यभार संभाला है? तो जो बाइडन भारत की जो है राष्ट्रपति बने हैं, जबकि जो वहाँ के उपराष्ट्रपति हैं वो भारत की मूल निवासी हैं, इनका नाम है कमला हैरिस, आपको याद रखना है। ठीक है, 20 January 2021 को गूगल ने सुरक्षा चिंताओं के बीच किस देश में पर्सनल लोन एप्लीकेशन को हटा दिया है? तो यह है भारत। 21 January 2021 वर्ष 2019-20 के दौरान भारतीय संसद में कौन सी भाषा बनी है? तो पांचवी पसंदीदा जो भाषा बनी है वह संस्कृत बनी है। इसके पहले चार भाषाएं कौन सी हैं आप कमेंट करके बताइए। 21 January 2021 को भारत की नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडन की पत्नी जिनका नाम है जिल बाइडन ने किस भारतीय मूल की महिला को कार्यकाल का डिजिटल निदेशक नियुक्त किया है? तो ये भारतीय मूल की मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट, इनका नाम है गरिमा वर्मा।
21 January 2021 को विद्या बालन को किस शॉर्ट फिल्म को ऑस्कर 2021 की रेस में शामिल किया गया है? तो ये है नटखट। नेक्स्ट क्वेश्चन, 22 January 2021 को भारत वर्ष 2023 में हॉकी विश्व कप का मेज़बानी कौन राज्य करेगा? तो वर्ष 2023 में हॉकी का जो विश्व कप होगा वह भारत में आयोजित किया जाएगा, जिसकी मेज़बानी उड़ीसा राज्य के द्वारा किया जाएगा। 22 January 2021 को टाम टाम ट्रैफिक इंडेक्स 2020 के अनुसार दुनिया का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर कौन सा है? Most important point that is Moscow. 22 January 2021 को भारत सरकार ने किस देश में मनीष चौहान को नया राजदूत नियुक्त किया है? यह पुर्तगाल के। 22 January 2021 को किस देश ने चाइना की झिंजियोग प्रांत में उत्पादित कपास और टमाटर के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो यह अमेरिका। 23 January 2021 Netaji Subhash Chandra Bose की एक सौ पच्चीसवीं जयंती के अवसर पर लगातार एक वर्ष तक चलने वाली कार्यक्रमों की समिति का अध्यक्ष कौन है? तो ये है नरेंद्र मोदी, भारत की प्रधानमंत्री। 23 January 2021 को खेलो इंडिया आइस हॉकी टूर्नामेंट में खेलने वाली महिला और पुरुष टीमें क्रमशः कौन सी हैं? तो दो महिला और 11 पुरुष टीमें हैं। 23 January 2021 दुर्लभ धातु वैनेडियम किस भारतीय राज्य में पाया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो यह स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। 24 January 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो यह है राष्ट्रीय बालिका दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 24 January 2021 को वर्ष 2022 में यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल की आतंकवादी विरोधी समिति की अध्यक्षता कौन करेगा? तो यह है भारत। 24 January 2021 किस देश की सरकार ने कोविड नाइन्टीन से मुकाबला करने के लिए भारत को 2113 करोड़ रुपए की ऋण सहायता प्रदान करने की घोषणा की है? तो यह जापान कंट्री है। 24 January 2021 को bureau of police research and development की रिपोर्ट के अनुसार भारत में देश भर में पुलिस बल में कितने प्रतिशत की जो है महिलाएं हैं? तो 10.3 प्रतिशत। 24 January 2021 को किस स्थान पर आयोजित इक्यानवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव समाप्त हो गया? तो आपको याद रखना है कि जो इक्यानवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जो कि 24 January को समाप्त हुआ, यह किस स्टेट में आयोजित किया गया था? तो आपको याद रखना है गोवा स्टेट। 25 January 2021 को भारतीय रेलवे का वर्ष 2020 का यह वर्ष कौन सा रहा? तो ये दृढ़ता और विजय का वर्ष, ठीक है। तो आपको याद रखना है, एग्जाम्पल आप इस पॉइंट को याद रखना खासकर रेलवे एग्जाम के लिए। 25 January 2021 को भारतीय रेलवे ने कोविड लॉकडाउन अवधि में कितने प्रवासियों को घर वापस भेजा? तो यह रिकॉर्ड इन्होंने बताया है तो 6.3 मिलियन प्रवासी।
25 January 2021 को भारतीय रेलवे ने 1 मई से 31 अगस्त 2020 के बीच 23 राज्यों में प्रवासियों के लिए कितने ट्रिप श्रमिक एक्सप्रेस ट्रेनें चलाई गई? ये 4621 ट्रिप। 25 January 2021 को भारतीय रेलवे ने कोविड लॉकडाउन में सबसे ज़्यादा श्रमिक एक्सप्रेस ट्रेनें किस राज्य के लिए चलाई गईं? तो यह उत्तर प्रदेश, क्योंकि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन और बिहार में भी है। तो आपको याद रखना है कि यूपी स्टेट और बिहार के लिए, ठीक है। 25 January 2021 को देश में किस दिवस जो है मनाया गया? आपको याद रखना है कि हर साल भारतीय मतदाता दिवस 25 January को मनाया जाता है। तो दोस्तों इस बुक में 25 January तक के पूरे current affairs को कवर किया गया था, तो हमने कवर करवा दिया। आप लोग पूरे मंथ का current affairs अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। इसके पहले अगर आपने पहले के जो वीडियो मास्टर वीडियो अपलोड किए गए हमारे चैनल पर, आप उसको ज़रूर देखिए ताकि जो पूरा current affairs है आप कंप्लीट कर सकें। तो January का पूरा current affairs इस बुक का हमने जो है कवर करवा दिया है और आपको चिंता नहीं करनी है। पूरा जो है इस बुक का current affairs topic wise plus जो एमसीक्यूज़ है उसको जल्दी है हम लोग आप लोगों को जो है उपलब्ध करवा देंगे। तो आप लोग अच्छे से रिवाइज करते रहिए, पढ़ते रहिए। God bless to all of you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. चलिए स्टार्ट करते हैं। 1 February 2021 को भारत के वित्त मंत्री सीतारमण के द्वारा, निर्मला सीतारमण के द्वारा केंद्रीय बजट 2021-22 को पेश किया गया। 1 February 2021 से फ्रंट लाइन जो वर्कर्स हैं, जैसे कि डॉक्टर्स, नर्स और पुलिस, ये सब जो है जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, इनको 1 February 2021 से कोरोना वैक्सीन जो है वो लगाई जा रही है। नेक्स्ट है कि 1 February 2021 से कैटरिंग की सुविधा जो कि IRCTC के द्वारा कितने स्टेशनों व ट्रेनों में शुरू की जाएगी? तो दोबारा जो शुरू करी जाएगी ये है 30 स्टेशनों और 250 ट्रेनों में। नेक्स्ट है 1 February 2021 से किस राज्य सरकार ने लोकल ट्रेनों की सेवा शुरुआत करने की घोषणा की है? तो महाराष्ट्र सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सक्यूज मी, नेक्स्ट क्वेश्चन, 1 February 2021 को कोसावा गणराज्य किसके साथ राजनयिक संबंध स्थापित करेगा? इजराइल। नेक्स्ट है 1 February 2021 को लोकसभा में किसके द्वारा आम बजट को पेश किया गया? केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1 February 2021 को लोकसभा में आम बजट में डीजल व पेट्रोल पर कितना सेस लगाया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर है डीजल पर 4 रुपये और पेट्रोल पर 2.5 रुपये का सेस लगाया गया है।
एक February 2021 को देश की सेना ने अपने देश की सरकार का तख्ता पलट दिया और एक साल के लिए देश में आपातकाल घोषित कर दिया है। तो इस किस कंट्री में ऐसा हुआ है? यह है म्यांमार। एक February 2021 को भारत की किस वित्त आयोग की अंतिम रिपोर्ट संसद में पेश की गई है? तो पंद्रहवें वित्त आयोग की अंतिम रिपोर्ट को एक February 2021 को संसद में पेश किया गया है। नेक्स्ट है, एक February 2021 को स्वास्थ्य विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार केंद्र शासित प्रदेश में संक्रमण के कुल 4,932 मामले आए थे, जिनमें से कितने लोगों की मौत हो गई है? तो 4,932 मामलों में बासठ जो है लोगों की जो है वो मौत हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक February 2021 को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपने बजट भाषण में क्या घोषणा की है? तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा जरूर जाएगा। तो गगनयान के एक भाग के रूप में इसरो का पहला मानव रक्षित अंतरिक्ष मिशन 2021 दिसंबर में लॉन्च किया जाएगा। तो क्वेश्चन अगर बनेगा कि भारत जो इसरो का पहला मानव रक्षित अंतरिक्ष मिशन है वह कब लॉन्च किया जाएगा, तो आपको याद रखना है दिसंबर 2021 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो हज़ार दो February 2021 को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की किस एयरक्राफ्ट उत्पादन का लाइन का उद्घाटन किया है? तो दूसरी है light combat aircraft. Next question है, एक फर, दो February 2021 को ई कॉमर्स की दिग्गज कंपनी that is Amazon के फाउंडर और मालिक जेफ बेजोस इस साल सीईओ पद छोड़ देंगे। इसकी घोषणा किसने किया है? तो जेफ बेजोस सीएम जो है इन्होंने स्वयं जो है इसकी घोषणा की है। नेक्स्ट, दो February 2021 को प्रतिवर्ष कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व आर्द्रभूमि दिवस। इंपॉर्टेंट डे है, एग्जाम में पूछा जाता है। विश्व आर्द्रभूमि दिवस हर साल दो February को मनाया जाता है। दो February 2021 को किस आंदोलन को लेकर राज्यसभा की कार्यवाही स्थगित करनी पड़ी है? यह है किसान आंदोलन। दो February 2021 को आम बजट में घरेलू उद्योग को बढ़ावा देने के उपाय से बीएसई का सेंसेक्स यानी जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है उसका सेंसेक्स 1335 अंक चढ़कर कितना पहुंच गया है? तो यह 1335 अंक जो है यह प्लस हुआ, जो कि प्लस होकर के उनचास हज़ार नौ सौ छत्तीस पॉइंट फोर नाइन परसेंट यहाँ पर आपको दिख रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो February 2021 को राज्यसभा की कार्यवाही किसान आंदोलन के कारण कब तक के लिए स्थगित करनी पड़ी है? तीन February 2021 तक। तीन February 2021 को किस देश में चीन से कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की पाँच लाख खुराक मिलने के बाद टीकाकरण अभियान शुरू होगा? तो यह कंट्री है पाकिस्तान।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 3 फरवरी 2021 को दक्षिण अफ्रीका की टीम और किस देश के बीच क्रिकेट का घरेलू सीरीज समाप्त होगा? That is Pakistan. Next, 3 February 2021 को देश ने कोविड नाइन्टीन की संक्रमण को रोकने के लिए भारत समेत 20 देशों से लोगों के आने पर अस्थायी प्रतिबंध लगा दिया है। यह है Saudi Arab country. Next question है, 3 फरवरी 2021 को किसने यह जानकारी दी कि National Aeronautics and Space Administration 3 अंतर्राष्ट्रीय सहयोगियों के साथ मिलकर एक robotics Mars ice mapping mission शुरू करने की योजना बना रहा है? यह है नासा। नासा ने जो है यह जानकारी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 3 फरवरी 2021 को किस मंत्रालय ने यह घोषणा की है कि भारत केवल, भारत केवल 18 दिनों में 4 मिलियन कोविड नाइन्टीन टीकाकरण खुराक लगाने वाला पहला देश बन गया है? तो यह स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 4 फरवरी 2021 को पूरे विश्व में कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व कैंसर दिवस। इंपॉर्टेंट डे है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो विश्व कैंसर दिवस हर साल 4 फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट, 4 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शताब्दी समारोह का ऑनलाइन उद्घाटन किया है? यह है चौरी चौरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 4 फरवरी 2021 को सार्वजनिक क्षेत्र की कोल इंडिया लिमिटेड ने कहा है कि कार्बन उत्सर्जन में कमी लाने और परिचालन दक्षता तथा लाभ बढ़ाने की मकसद से किसके साथ समझौता किया है? तो यह है एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, 4 फरवरी 2021 को भारत सरकार ने आर्टिलरी गन, स्वदेशी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, टैंकों और मिसाइलों, विस्फोटक, टैंक रोधी खानों और अन्य रक्षा उपकरणों की निर्यात के लिए अपनी मंजूरी दे दी है। तो यह केंद्र सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, 4 फरवरी 2021 को श्रम और रोजगार मंत्रालय ने किसे राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद का चेयरमैन नियुक्त किया है? तो यह है S N Subrahmanyan. Next question, किस राज्य सरकार ने गांधीनगर जिले के नासमेट गांव में भारतीय कौशल संस्थान की स्थापना करने की जानकारी दी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो किस राज्य सरकार ने गांधीनगर जिले, अगर आपको गांधीनगर नहीं दिया है, मान लो पूछ गया एग्जाम में गांधीनगर से आप क्लिक कर लेंगे, यहाँ गुजरात में है, लेकिन गांधीनगर अगर नहीं दिया है, पूछा जाता है एग्जाम में किस राज्य सरकार ने भारतीय कौशल संस्थान की स्थापना करने की मंजूरी दी है, तो यह गुजरात सरकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 4 February 2021 को म्यांमार में हुए सैन्य तख्तापलट पर अपनी चिंता व्यक्त की और सेना द्वारा हिरासत में लिए गए राष्ट्रपति विन मिंट, राज्य काउंसिल आंग सान सू की और अन्य नेताओं की तत्काल रिहा करने की मांग की है। ये संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, that is United Nation Security Council. Next question है, 4 February 2021 को किसने जानकारी दी है कि भारतीय क्रिकेट टीम की कप्तान विराट कोहली को लगातार चौथे साल 2020 में सबसे वैल्यूएबल सेलिब्रिटी का खिताब मिला है? इस लिस्ट में दूसरा नाम बॉलीवुड एक्टर अक्षय कुमार का है और तीसरे स्थान पर रणवीर सिंह हैं। शाहरुख खान चौथे स्थान पर, दीपिका पादुकोण पांचवें स्थान पर, जबकि आलिया भट्ट छठे स्थान पर हैं। तो यह है डफ एंड फेल्प्स ने, ठीक है, किसने जानकारी दी है? डफ एंड फेल्प्स ने। तो आपको याद रखना है नंबर 1 पर जो है वो विराट कोहली हैं, जो कि लगातार चौथे साल हैं। दूसरे नंबर पर अक्षय कुमार हैं, जबकि तीसरे पर रणवीर, चौथे पे शाहरुख खान, पांचवें पे दीपिका पादुकोण और छठे नंबर पर आलिया भट्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, 4 February 2021 को किस देश ने उत्तरी सागर में दुनिया का पहला ऊर्जा क्षेत्र द्वीप निर्मित करने की योजना को मंजूरी दी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। किस देश ने? तो आप क्लिक करना है डेनमार्क। नेक्स्ट, 4 February 2021 को प्रतिवर्ष कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस। अभी आपने पढ़ा कि 4 February को विश्व कैंसर दिवस भी मनाया जाता है। 5 February 2021 को 13वें एरो इंडिया 2021 शो की समाप्ति है। इसका आयोजन कहाँ हुआ है? तो 13वें एरो इंडिया 2021 जो है कहाँ पर आयोजन हुआ था? तो यह है बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 5 February 2021 को भारतीय रिजर्व बैंक ने मौद्रिक नीति समिति की द्विमासिक बैठक में रेपो रेट कितना प्रतिशत पर बरकरार रखा है? तो 4% पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 5 February 2021 को संयुक्त राज्य अमेरिका ने की जो से, जो सेना की टुकड़ी है वो भारतीय सेना के सैनिकों के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास के लिए भारत आएगी। यह जानकारी किसने दी है? तो यह रक्षा प्रवक्ता लेफ्टिनेंट कर्नल अमिताभ शर्मा। 6 February 2021 को कितने साल की उम्र में ब्रूस टेलर का निधन हो गया है? तो यह है 77 साल के। नेक्स्ट क्वेश्चन, 6 February 2021 को रंग विदूषक की संस्थापक और थिएटर निर्देशक का बंसी कौल का जो है निधन हुआ। तो उनका जन्म कब हुआ था? तो बंसी कौल का जन्म 23 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। ठीक है, तो ये एक फेमस पर्सनालिटी है फॉर संस्थापक एंड थिएटर निर्देशक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 6 February 2021 को ब्लूमबर्ग की तरफ से जारी ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार इनोवेशन इंडेक्स 2021 की लिस्ट में भारत किस स्थान पर है? तो ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के अनुसार इनोवेशन इंडेक्स 2021 में इंडिया की रैंकिंग 50वीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सात February 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पश्चिम बंगाल के हल्दिया में कितने करोड़ रुपए की चार बुनियादी ढांचा परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित किया है? तो यह है सैंतालीस सौ करोड़ यानी चार हजार सात सौ करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सात February 2021 को सात साल सात महीने और पच्चीस दिन बाद उत्तराखंड चमोली के रेणी गांव के पास ग्लेशियर टूटने से कितने ज़्यादा जो लोग हैं वह बह गए? ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है इसको कि सात साल और पच्चीस दिन बाद जो है उत्तराखंड में चमोली की जो रेणी गांव है वहाँ पर जो है ग्लेशियर जो है टूटा है। ठीक है, तो कितने लोग इसमें बहे हैं? ये सभी लोग जो है ऋषि गंगा और पावर प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे। तो ये कितने लोग थे? डेढ़ सौ लोग हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सात February 2021 को भारत की किस पूर्व भारत की किस पूर्व टेनिस खिलाड़ी का निधन हो गया है जिनकी उम्र इक्कीस वर्ष थी? तो यह है इक्यासी साल के अख्तर अल। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग ने यह घोषणा की है कि वह राजधानी भुवनेश्वर में कोविड नाइन्टीन वॉरियर मेमोरियल का निर्माण करेगी, जो कोविड वॉरियर्स द्वारा दिए गए बलिदान और सेवाओं को पहचानने और सम्मानित करने के लिए होगा? यह है उड़ीसा राज्य सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ February 2021 को विमानन क्षेत्र के नियामक डीजीसीए और नागरिक विमानन मंत्रालय की भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड को इस साल क्रिकेट मैच को मैदान में ऊपर किसकी जरिए फिल्मांकन के लिए सशर्त मंजूरी दे दी है? तो यह है ड्रोन। ठीक है, तो ड्रोन के द्वारा ये सब किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ February 2021 को राजस्थान के बीकानेर स्थित कौन सी फायरिंग रेंज में भारत और अमेरिका के बीच युद्धाभ्यास शुरू हो गया है? तो ये महाजन फील्ड फायरिंग रेंज है जो कि राजस्थान के बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ पर भारत और अमेरिका के बीच युद्धाभ्यास शुरू हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौ February 2021 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में सत्रह मंत्रियों को किसने शपथ दिलाई, जिसके बाद मंत्रियों की संख्या बढ़कर इकतीस हो गई है? तो राज्यपाल फागू चौहान के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौ February 2021 को अभिनेता रणधीर कपूर और ऋषि कपूर के छोटे भाई राजीव कपूर का निधन हो गया, जो कि उनकी उम्र अट्ठावन साल की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौ February 2021 को यूएई का होपयान लगभग कितने किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चक्कर लगा रहा है? तो यह है एक लाख बीस हजार किलोमीटर प्रति घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौ February 2021 को कौन से विभाग ने सभी खाद्य पदार्थों में बाहरी वसा के प्रयोग को सीमित करने हेतु नियम अधिसूचित कर दिए हैं? तो यह खाद्य नियामक F S S A I.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 9 फरवरी 2021 को किन देशों ने वास्तविक नियंत्रण रेखा that is L A C line of actual control पर सैन्य गतिरोध के बीच संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के एजेंडे के विभिन्न मुद्दों पर द्विपक्षीय वार्ता की है? ये भारत और चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्नाटक और डिजिटल इकोनॉमी मिशन इस के डी ई एम कार्यालय का उद्घाटन सकल राज्य घरेलू उत्पाद में डिजिटल इकोनॉमी के योगदान को कितने प्रतिशत तक बढ़ाने के उद्देश्य से किया गया है? 30%। 9 फरवरी 2021 को कोविड नाइन्टीन वायरस की उत्पत्ति की जांच के लिए चीन के किस शहर की 12 दिवसीय यात्रा के बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन की टीम ने वायरस के एक लैब लीक के सिद्धांत को खारिज कर दिया है? यह वुहान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 9 फरवरी 2021 को किस देश के राष्ट्रपति ने देश की अगली 10 वर्ष की अंतरिक्ष कार्यक्रम की घोषणा की है? तो यह है तुर्की के राष्ट्रपति, इनका नाम है Recep Tayyip Erdogan. Next question, 10 February 2021 को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो आपको याद रखना है विश्व दलहन दिवस हर साल 10 फरवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट, 10 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस माध्यम से विश्व सतत शिखर सम्मेलन 2021 का उद्घाटन किया है? तो वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से। 10 फरवरी 2021 को किस देश ने कहा है कि उसका अंतरिक्ष यान नाम क्या है? तियानवेन 1, जो कि मंगल की कक्षा में प्रवेश कर गया है, जो लाल ग्रह की सतह पर एक रोवर उतारेगा और वहां भूजल तथा प्राचीन जीवन के संभावित संकेतों से नंबर संबंधित जो है वो विवरण जुटाएगा। एग्जाम में पूछा जाएगा कि जो है एक अंतरिक्ष यान जिसका नाम तियानवेन 1 है, जो कि मंगल की कक्षा में प्रवेश कर गया है, तो यह किस कंट्री का है? आपको याद रखना है चाइना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाम से गेस आप नहीं कर पाएंगे क्योंकि चाइना की जगह जापान भी दे देंगे तो आपको नाम थोड़ा वहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे, याद रखना है वो है चाइना। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 फरवरी 2021 को किसने ट्वीट कर यह जानकारी दी है कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने संजय बांगड़ को अपना बल्लेबाजी सलाहकार नियुक्त किया है? तो ये आरसीबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 फरवरी 2021 को किस देश के राष्ट्रपति ने म्यांमार में सैन्य सेनाओं पर तख्तापलट के मद्देनजर कई प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो यह अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10 से 12 फरवरी 2021 को the energy and resource institute की flagship event world sustainable development summit का कौन सा संस्करण ऑनलाइन आयोजित किया गया है? तो यह है 20वां, ठीक है।
नेक्स्ट, 11 February 2021 को नागरिक विमान मंत्रालय ने कहा है कि घरेलू विमान यात्रा किराए की निचली व ऊपरी सीमा में 10 से 30% तक बढ़ोतरी की गई है, जो कब तक लागू रहेगी? तो 31 March 2021 तक यह या अगले साल तक लागू रहेगी। नेक्स्ट, 11 February 2021 को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला वैज्ञानिक दिवस और विश्व यूनानी दिवस हर साल 11 February को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट डे याद रखना है, अंतर्राष्ट्रीय महिला वैज्ञानिक दिवस हर साल 11 February को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 11 February 2021 को किस खेल की नीलामी के लिए खिलाड़ियों ने फाइनल लिस्ट जारी की गई है? तो यह है आईपीएल 2021। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा जारी किस आदेश को रद्द कर दिया है? तो यह यूएस मैक्सिको सीमा दीवार के निर्माण के लिए जो आपातकालीन आदेश था उसको रद्द किया गया है अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 11 February 2021 को किसने यह घोषणा की थी कि शंघाई स्थित न्यू डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, तो आपको याद रखना है कि न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है वह कहाँ पर स्थित है? तो यह शंघाई चाइना में स्थित है। इसने जो है 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश करने की प्रतिज्ञा जताई। तो यह है national investment and infrastructure fund, जो कि बहुपक्षीय विकास बैंक है, यह जो है घोषणा की है, ठीक है, कि डेवलपमेंट बैंक के साथ जो है यानी एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक के साथ जो है यह निवेश करेगा। कौन? National investment and infrastructure fund. Next question, 11 February 2021 को वित्त मंत्रालय ने बयान में कहा है कि 1000 टन की पहली खेप सीरिया पहुंच गई है। तो यह विदेश मंत्रालय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 12 February 2021 को विदेश मंत्रालय ने सीरिया में खाद्य सुरक्षा को मजबूत करने हेतु कितने टन चावल उपहार के तौर पर देने की बात की है? 2000 टन। नेक्स्ट क्वेश्चन, 12 February 2021 को सड़क एवं परिवहन सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्री नितिन जयराम गडकरी ने पहला सीएनजी से चलने वाला ट्रैक्टर लॉन्च के दौरान डीजल के बजाय सीएनजी ट्रैक्टर के इस्तेमाल से किसानों द्वारा सालाना कितने लाख रुपए बचाने की बात की? 1 लाख रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन, 13 February 2021 को इटली के नए प्रधानमंत्री पद की शपथ किसने ली? तो यह पूर्व यूरोपीय सेंट्रल बैंक के प्रमुख, इनका नाम है मारियो द्रागी, जो कि इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली है। नाम क्या है? Mario Draghi. Next question, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के दौरा के दौरान अर्जुन टैंक को सेना को समर्पित किया है? इंपॉर्टेंट टैंक याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यह तमिलनाडु चेन्नई, ठीक है, इन्होंने तमिलनाडु चेन्नई के दौरान अर्जुन टैंक जो है वो सेना को समर्पित किया है। तो अर्जुन टैंक किससे रिलेटेड है? सेना से रिलेटेड है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 14 फरवरी 2021 को पाकिस्तान की टीम ने साउथ अफ्रीका को 3 मैचों की टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचों की सीरीज की आखिरी मुकाबले में कितने विकेट से हरा दिया है? यह 4। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्यारह पंद्रह फरवरी 2021 को केंद्र सरकार ने देश की मैपिंग नीति में व्यापक बदलाव करते हुए किन आंकड़ों, डाटा के अधिग्रहण और उत्पादन को नियंत्रित करने वाली नीतियों के उदारीकरण की घोषणा की है? तो यह है भू स्थानिक। 15 फरवरी 2021 को किस मंत्रालय ने देश की मानचित्रण नीति में बड़े बदलाव की घोषणा की? यह है विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने किन बैंकों को मजबूत बनाने के लिए दृष्टिकोण पत्र तैयार करने को लेकर एक समिति गठित की है? शहरी सहकारी बैंक। 15 फरवरी 2021 को भारतीय टीम ने किस विकेट कीपर बल्लेबाज ने अपने संन्यास की घोषणा कर दी है? का नाम है नमन ओझा। 15 फरवरी 2021 को भारतीय नौसेना को अपनी तीसरी स्कॉर्पियन पनडुब्बी मिली, जिसे कब प्रोजेक्ट जिसे जो है कब प्रोजेक्ट पी सेवेंटी फाइव की I N S Karanj के तौर पर तैनात किया जाएगा? तो यह मार्च में तैनात किया जाएगा और यह भारतीय नौसेना को जो है तीसरी है स्कॉर्पियन पनडुब्बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसको याद रखना है ये किसके तौर पर तैनात किया जाएगा, याद रखना है I N S Karanj. Next question, 15 February 2021 को किस केंद्रीय मंत्री ने वाणिज्यिक जूट बीज वितरण योजना शुरू की है? इनका नाम है स्मृति ईरानी। वाणिज्यिक जूट बीजरण वितरण योजना किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये स्मृति ईरानी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 फरवरी 2021 को उत्तर प्रदेश के बहराइच में महाराजा सुहेलदेव की स्मारक का शिलान्यास किसने किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। ऑप्शन में रहेगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, योगी आदित्यनाथ या राज्यपाल के नाम दे देंगे। तो आपको याद रखना है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, खासकर यूपी के एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 16 फरवरी 2021 को केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने किस योजना के तहत पायलट that is पेयजल सर्वेक्षण शुरू किया है? तो पेयजल सर्वेक्षण जो है यह जल जीवन मिशन शहरी मंत्रालय के द्वारा जो है ये, यानी इसको जो है जल जीवन मिशन शहरी योजना के तहत जो है यह पेयजल सर्वेक्षण शुरू किया गया है, जो कि केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के अंतर्गत आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 फरवरी 2021 को किसे पुदुचेरी के राज्यपाल के पद से हटा दिया गया? तो इनका नाम है किरण बेदी। किसने पुदुचेरी के उपराज्यपाल पद का अतिरिक्त प्रभार जो है वो संभाला है? तो ये तेलांग तेलंगाना के जो राज्यपाल हैं इनका नाम है तमिलसाई सुंदरराजन, जो कि एक फीमेल है। तो इनको जो है नाम से आप नहीं गेस कर सकते हैं, ठीक है। तो इनका जो है नाम है तमिलसाई सुंदरराजन। इनको जो है पुदुचेरी का उपराज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 फरवरी 2021 को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस पोर्टल का शुभारंभ किया है? तो इस पोर्टल का नाम है ई छावनी पोर्टल। नेक्स्ट क्वेश्चन, 16 फरवरी 2021 को बिहार और झारखंड की किस पूर्व राज्यपाल का निधन हो गया? तो इनका नाम है M Ram Jois. Next question, 16 February 2021 को नौसेना का हिंद महासागर के उत्तरी भाग में हो रहे अभ्यास में किन सेनाओं ने भाग लिया है? तो ये ईरानी सेना और Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC के नौसेना डिवीजनों के बलों और जहाज़ों ने रूसी सेना के साथ हिस्सा लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 फरवरी 2021 को आयोजित होने वाले किस जलवायु परिवर्तन सम्मेलन के अध्यक्ष पद के लिए नामित आलोक शर्मा ने अपने देश की तारीफ देश की जो है तरफ से कॉप 26 शिखर सम्मेलन से पहले जलवायु कार्रवाई के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को दोहराया है? तो 26वें संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन। तो एग्जाम में अगर आता है कि 26वें संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन में भारत की ओर से किसे नामित किया गया, तो ये आलोक शर्मा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 फरवरी 2021 को इथियोपिया के उप प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री डेमेक मेकोनेन हसेन किस देश की चार दिवसीय यात्रा पर हैं? तो यह भारत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 17 फरवरी 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस अधिनियम 2015 ठीक है में संशोधन के प्रस्ताव को अपनी मंजूरी दे दी है? तो महिला और बाल विकास मंत्रालय के किशोर न्याय अधिनियम, किशोर न्याय अधिनियम कब का है? 2015 का। किशोर न्याय अधिनियम में जो संशोधन को जो है क्या है प्रस्ताव को मंजूरी मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 17 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस राज्य में तेल व गैस क्षेत्र की कई परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित करेंगे? तमिलनाडु। सिंपल सी बात है, आपको याद रखना है, जहां इलेक्शन होते हैं ये सब चीज़ें थोड़ा स्पीड में पकड़ लेती हैं। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट है कि 17 फरवरी 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किसके साथ व्यापक आर्थिक सहयोग एवं भागीदारी समझौते के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है? तो यह है मॉरिशस।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि यह जो है मॉरिशस के साथ व्यापक आर्थिक सहयोग एवं भागीदारी के समझौते के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा कितने करोड़ रुपए की दूरसंचार उपकरणों के लिए प्रोडक्शन लिंक इक्विपमेंट योजना जो कि बजट में भी रही, इसको मंजूरी प्रदान की गई है? तो बारह हज़ार एक सौ पंचानवे करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह फरवरी 2021 को केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने संभावना जताई है कि पीएलआई योजना के तहत अगली पाँच वर्षों में देश में दूरसंचार उपकरणों की कितने करोड़ रुपए का उद्घाटन होगा? तो यह होगा दो लाख चौवालीस हज़ार दो सौ करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह फरवरी 2021 को केंद्र सरकार ने पूंजीगत खरीद की यानी जो कैपिटल परचेजिंग उसके अंतर्गत जो है सशस्त्र बलों में किस पद से निचले स्तर के अधिकारियों को वित्तीय शक्तियों में बढ़ोतरी को मंजूरी दी है? तो यह है वाइस चीफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्रह फरवरी 2021 को credit rating agency S and P global rating ने कहा है कि भारत अगले वित्त वर्ष में कितने प्रतिशत वृद्धि के साथ सबसे तेजी से उभरती अर्थव्यवस्थाओं में से एक होगा? यह दस प्रतिशत। तो आपको याद रखना है क्रेडिट रेटिंग एजेंसी नाम क्या है? S and P global rating. इसके अनुसार भारत की जो अर्थव्यवस्था है वह दस प्रतिशत की दर से स्पीड से बढ़ेगी अगले वित्त वर्ष में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से महाबाहु ब्रह्मपुत्र का उद्घाटन किया है? ब्रह्मपुत्र असम। नेक्स्ट क्वेश्चन, असम में किस पुल की आधारशिला रखी गई है? इसका नाम है धुबरी फूलबारी। तो धुबरी फूलबारी किस स्टेट से संबंधित है ये पुल है? तो ये असम से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 18 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पड़ोसी देशों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम के जरिए किस मैनेजमेंट की वर्कशॉप को संशोधित किया है? तो कोविड नाइन्टीन मैनेजमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, 18 फरवरी 2021 को अमेरिकी स्पेस एजेंसी का अंतरिक्ष यान भारतीय समय के मुताबिक रात के कितने मंगल ग्रह के जेजेरो क्रिकेट पर सफलतापूर्वक लैंड कर चुका? तो ये दो बजकर पैंतालीस मिनट पर। नेक्स्ट है, 18 फरवरी 2021 को अमेरिकी स्पेस एजेंसी का अंतरिक्ष यान धरती से टेक ऑफ करने की सात महीने बाद मंगल ग्रह पर पहुंचा है। इसी के साथ अमेरिकी मंगल ग्रह पर सबसे ज़्यादा रोवर भेजने वाला विश्व का कौन सा देश बन गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अमेरिका जो है यह पहला देश बन गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 18 फरवरी 2021 को केंद्रीय श्रम मंत्री संतोष गंगवार ने घरेलू कामगारों और प्रवासियों सहित कितने अखिल भारतीय सर्वेक्षणों के लिए सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस का शुभारंभ किया है? 5। नेक्स्ट, 19 फरवरी 2021 को वित्त मंत्रालय से मिली जानकारी के मुताबिक 11वीं भारत यूरोपीय संघ व्यापक आर्थिक वार्ता में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किसने किया है? तो यह 11वीं भारत यूरोपीय संघ व्यापक आर्थिक वार्ता में आर्थिक मामलों की सचिव, नाम है इनका तरुण बजाज ने जो है ये नेतृत्व किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किन दो देशों के वीजा सुविधा और चमड़ा प्रौद्योगिकी के संबंध में दो समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो भारत और इथियोपिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19 फरवरी 2021 को ईवी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर और ई मोबिलिटी के साथ साथ भारत में इलेक्ट्रिक कुकिंग के फायदे के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन जयराम गडकरी किस अभियान की शुरुआत की है? तो यह है गो इलेक्ट्रिक अभियान। कौन सा अभियान है? गो इलेक्ट्रिक अभियान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19 फरवरी 2021 को किसने नई दिल्ली स्थित सुषमा स्वराज भवन स्थित वृक्ष सचिवालय में भारत का वृक्ष 2021 वेबसाइट की शुरुआत की थी? विदेश मंत्री एस जयशंकर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 20 फरवरी 2021 को मुंबई में किस फिल्म फेस्टिवल अवार्ड 2021 की घोषणा की गई है? तो ये Dada Saheb Phalke international film festival award की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंबई में किस फिल्म फेस्टिवल अवार्ड 2021 का आयोजन किया गया? तो Dada Saheb Phalke international film festival award 2021। ना तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, 21 फरवरी 2021 को केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से किन राज्यों में विभिन्न रेलवे स्टेशनों पर बुनियादी सुविधा परियोजनाओं, यात्रा सुविधाओं और अन्य सुविधाओं से संबंधित परियोजनाओं का उद्घाटन और लोकार्पण किया? केरल, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश और कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 21 फरवरी 2021 को 1000 करोड़ रुपए से अधिक लागत की कितनी रेलवे परियोजनाएं राष्ट्र को समर्पित की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ये है 88। नेक्स्ट क्वेश्चन, 22 फरवरी 2021 को रिलायंस ने स्टॉक एक्सचेंजों में विनियामक फाइलिंग के दौरान क्या घोषणा की? तो ये घोषणा की कि सभी शोधन, विपणन और पेट्रोकेमिकल परिसंपत्तियों को तेल से रसायन व्यावसायिक सहयोग को सहायकों को हस्ताक्षरित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन ने स्वदेशी तकनीकी से निर्मित एवं डिजाइन कौन सी मिसाइल का दो सफल परीक्षण किया है? तो यह है vertical launch short range surface to air missile. ठीक है, सरफेस टू एयर मिसाइल यानी सतह से हवा में मार करने वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 22 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने धेमाजी जिले जो कि असम में है उसके जो है शिलपाथर में किस क्षेत्र की कई महत्वपूर्ण परियोजनाओं को भी देश को समर्पित किया? तो तेल और गैस। ठीक है, तो तेल और गैस क्षेत्र की इकाई जो है कई महत्वपूर्ण परियोजनाओं को असम में जो है समर्पित किया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेपाल की सुप्रीम कोर्ट ने देश की संसद बहाल करने का आदेश दिया है, जिससे किस देश के प्रधानमंत्री को बड़ा झटका लगा? तो नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली। तो नेपाल के प्रधानमंत्री कौन है, याद रखना है, के पी शर्मा ओली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त मंत्रालय ने मिली जानकारी के आधार पर केंद्र सरकार ने असम की बिजली पारेषण प्रणाली को मजबूत करने के लिए एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के साथ कितने मिलियन डॉलर की ऋण समझौता किया है? तो 304 मिलियन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 24 फरवरी 2021 को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस। 24 फरवरी 2021 को किसने दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन अहमदाबाद में किया? तो रामनाथ कोविंद। काफ़ी चर्चा में रहा मोटेरा स्टेडियम, जो कि अब उसका नाम नरेंद्र मोदी स्टेडियम हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 24 फरवरी 2021 को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अहमदाबाद की मोटेरा स्टेडियम का नाम बदलकर किस नाम से पुकारे जाने की घोषणा की? तो नरेंद्र मोदी मोटेरा स्टेडियम काफ़ी न्यूज चर्चा में रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 24 फरवरी 2021 को केंद्र सरकार ने निजी क्षेत्र के मामलों पर जो निजी क्षेत्र के बैंक है उन पर सरकार संबंधी बैंक लेन देन, दर्ज टैक्स व अन्य राजस्व भुगतान संबंधी पेंशन भुगतान और लघु बचत पर लगाया गया आधिकारिक प्रतिबंध हटा दिया है। इसकी जानकारी किसने दी है? तो वित्त मामलों के जो विभाग है यानी वित्त सेवाओं के विभाग ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की अध्यक्ष का पदभार किसने संभाल लिया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपॉइंटमेंट के तौर पर आप देख सकते हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष जो नए अपॉइंट किए गए इनका नाम है विजय सांपला। क्या नाम है? Vijay Sampla. Important point. Next question है, किसने ग्रीन कार्ड एप्लीकेशंस और कुछ किस्म की वीज़ा को फ्रीज करने से पहले, फ्रीज करने के जो है पूर्व जो राष्ट्रपति थे उन्होंने जो है फैसला किया था, तो उस फैसले को रद्द कर दिया है अमेरिका की जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं जो बाइडन ने। यानी ग्रीन कार्ड एप्लीकेशंस के जो फ्रीज किया, फ्रीज करने के जो आदेश थे पहले पूर्व राष्ट्रपति ट्रंप के द्वारा जो दिया गया था उसको रद्द कर दिया गया अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 फरवरी 2021 को किसने यह जानकारी दी है कि केंद्र सरकार ने सोशल मीडिया और ओटीटी प्लेटफॉर्म के लिए गाइडलाइंस जारी की है? तो केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर और रविशंकर प्रसाद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किन राज्यों का दौरा कर महत्वपूर्ण बिजली परियोजनाओं समेत कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया और शिलान्यास करेंगे? तो यह है तमिलनाडु और पुदुचेरी के दौरा के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निर्वाचन आयोग ने कितने राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश that is Puducherry के लिए विधानसभा चुनाव कार्यक्रम की घोषणा की है? तो चार राज्य और कौन से हैं? असम है, पश्चिम बंगाल है और नीचे ये आप चले जाइए साउथ में केरल और तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व प्रसिद्ध गुलमर्ग खेलो इंडिया विंटर गेम्स की किस सीजन का उद्घाटन करेंगे? तो ये दूसरा सीजन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 27 फरवरी 2021 को भारत के किस उपराष्ट्रपति ने कानूनी बिरादरी के लोगों से कानून व्यवस्था को और अधिक सुगम तथा किफ़ायती बनाने का आह्वान किया? एम वेंकैया नायडू, जो कि भारत की उपराष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, इन्होंने कहा है कि पटना उच्च न्यायालय की शताब्दी भवन के उद्घाटन के अवसर पर उनकी इनकी उपस्थिति में कहा कि कानून का राज कायम करना सिर्फ सरकार का काम ही नहीं बल्कि न्यायपालिका का भी उसमें बड़ा योगदान है। तो ये सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े थे वहाँ पर और केंद्रीय कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद की उपस्थिति में। कब? जब पटना उच्च न्यायालय की शताब्दी भवन का उद्घाटन किया जा रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 27 फरवरी 2021 को पश्चिमी सीरियाई प्रांत हामा में एक बारूदी सुरंग विस्फोट में कितने लोगों की मौत हो गई है? 5। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 27 फरवरी 2021 को आयोग ने पश्चिम बंगाल में अपर पुलिस महानिदेशक law and order that is Javed Shamim को हटाकर किसको एडीजी बना दिया गया है? तो इनका नाम है जगमोहन। नेक्स्ट क्वेश्चन, 27 फरवरी 2021 को राज्यसभा की किस पूर्व राज्यसभा जो सदस्य हैं उन्होंने राजनीति धर्म आधारित नहीं होनी चाहिए उन्होंने कहा, इनका नाम है गुलाम नबी आज़ाद है, जो कि अब राज्यसभा से क्या है, रिटायर हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 28 फरवरी 2021 को सुबह इसरो ने वर्ष 2021 के पहले मिशन के तहत P S L V C fifty one को किसके साथ रवाना किया? तो ब्राज़ील के उपग्रह अमेजोनिया 1 प्लस 18 अन्य जो सैटेलाइट उपग्रह हैं उनके साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में 31 जिला महापंचायतों, इक्यासी नगर पालिकाओं, दो सौ इकतीस तालुका पंचायत चुनाव के लिए मतदान हो रहा है? इतनी इंपॉर्टेंट नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात था, ठीक है। 28 फरवरी 2021 को मन की बात में प्रधानमंत्री मोदी ने किस संकट को सामूहिक प्रयास से समाप्त करने की बात कही? तो यह जल संकट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 मार्च 2021 को मध्य प्रदेश के कौन से जिले में 60 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को निःशुल्क कोविड टीकाकरण किया जाएगा? तो यह मध्य प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट का है विदिशा, ठीक है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? विदिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1 मार्च 2021 को किसने महाराष्ट्र सरकार को वन मंत्री संजय राठौर से इस्तीफा लेने का समय दिया? तो ये महाराष्ट्र भाजपा के अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने, ठीक है। तो दोस्तों
क्वेश्चन, 1 मार्च 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया? शून्य भेदभाव दिवस। नेक्स्ट, किस राज्य के वन मंत्री संजय राठौर ने इस्तीफा दे दिया है? तो महाराष्ट्र। नेक्स्ट, प्रेस सूचना ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया? जयदीप भटनागर। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार प्राप्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1 मार्च 2021 को बीपी जॉय को किस राज्य का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? तो केरल के नए मुख्य सचिव बीपी जय को बनाया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में किसने मासिक लेन देन में वन बिलियन को पार कर लिया है? तो ये है पेटीएम। किस बैंक ने पीएम केयर्स फंड में 11 करोड़ रुपए का दान दिया है? तो एसबीआई ने। नेक्स्ट, यूक्रेन कुश्ती में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो इनका नाम है विनेश फोगाट। नेक्स्ट, एक March 2021 को की गई घोषणा के अनुसार हीरो इंडियंस वुमेन लीग 2020-21 की मेज़बानी कौन करेगा? तो उड़ीसा जो है वह हीरो इंडियंस वुमेन लीग की मेज़बानी करेगा। नेक्स्ट, पश्चिमी नौसेना कमान का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो R Harikumar. Next, G twenty central bank governors की बैठक में किसने भाग लिया है? निर्मला सीतारमण। नेक्स्ट, डीआरडीओ ने कहाँ से उपग्रह, नाम है उपग्रह का सिंधु नेत्रा को लॉन्च किया है? तो डीआरडीओ को, डीआरडीओ के द्वारा आंध्र प्रदेश से सिंधु नेत्रा को लॉन्च किया गया। कब? डेट इंपॉर्टेंट है, तो एक March 2021 को। नेक्स्ट, किस देश ने अंतरिक्ष उपग्रह आर्टिका यम लॉन्च किया है? तो रसिया के द्वारा एक March को आर्टिका यम अंतरिक्ष उपग्रह जो है वो लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट, अरुण कुमार सिंह को किस राज्य का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? तो ये बिहार के हैं। Next question, advantage India the story of Indian tennis नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो अनिंदा दत्ता के द्वारा advantage India the story of Indian tennis नामक पुस्तक लिखी गई है। नेक्स्ट, कौन सा जन औषधि दिवस जो है शुरू हुआ है एक March 2021 को? तो तीसरा जन औषधि दिवस एक March 2021 को शुरू हुआ है। किस राज्य सरकार ने खाद्य मिलावट करने वालों को आजीवन कारावास का प्रावधान किया है? तो मध्य प्रदेश। यानी खाद्य मिलावट अगर किया जाएगा तो जो दंड दिया जाएगा वह आजीवन कारावास का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया में भारत का उच्चायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है Manpreet Vohra. Next question, global bio India 2021 का उद्घाटन किसने किया है? तो doctor Harshvardhan Singh. Next, Britain के दो क्रूज जहाज़ों को भारत के किस राज्य में खंडित किया गया है? तो गुजरात। नेक्स्ट, किस बैंक ने गृह ऋण की ब्याज दरों को घटाकर 6.7% कर दिया है? तो एसबीआई ने। अंतर्राष्ट्रीय योग उत्सव कहाँ शुरू हुआ? तो यह ऋषिकेश में शुरू हुआ है। कब? 2 March 2021 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2 March 2021 को किस देश ने पहली बार यूनाइटेड अरब अमीरात के राजदूत का स्वागत किया है? तो यह इजराइल ने।
पहली बार कहाँ के यूनाइटेड अरब अमीरात के राजदूत का स्वागत किया है किसने? इजराइल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, चर्चा में रहे बिकॉज इंडिया कम्स फर्स्ट नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो राम माधव के द्वारा बिकॉज इंडिया कम्स फर्स्ट पुस्तक लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वी नौसेना कमान का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? अजेंद्र बहादुर सिंह को नौसेना का जो है वो पूर्वी नौसेना का कमान का जो है प्रमुख नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, समुद्री भारत शिखर सम्मेलन 2021 का उद्घाटन किसने किया है? नरेंद्र मोदी जी ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने किस राज्य में 1000 मेगावाट की नेवेली थर्मल पावर परियोजना का उद्घाटन किया है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने रक्षा क्षेत्र में किसे पहली प्राथमिकता वाला साझेदार बताया है? श्रीलंका को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोन मेडिकल कॉलेज की आधारशिला कहाँ रखी गई है? यह नागालैंड राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुगम्य भारत ऐप किसने लॉन्च किया है? तो थावरचंद गहलोत ने सुगम्य भारत ऐप लॉन्च किया है। कौन सा ऐप है? सुगम्य भारत। किसने? थावरचंद गहलोत ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा घरों की पहचान घरों की पहचान चेले की नाम योजना शुरू की गई है? यह उत्तराखंड राज्य सरकार के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट का सबसे बड़ा आवेदक देश कौन बना है? तो चाइना अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट का सबसे बड़ा आवेदक देश बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार February 2021 में जीएसटी कलेक्शन 7% से बढ़कर कितना हो गया है? यानी 1.13 लाख करोड़ रुपए, यानी 1,13,000 करोड़ रुपए का जीएसटी कलेक्शन हुआ है, जो कि पिछले वर्ष के मुकाबले जो है वो 7% इसका कलेक्शन बढ़कर हो गया है। कितना? 1,13,000 करोड़ रुपए। नेक्स्ट पॉइंट, प्रशांत किशोर को किस राज्य के मुख्यमंत्री का प्रधान सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो यह पंजाब राज्य की मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के एमडी एंड सीईओ का कार्यभार किसने संभाला है? तो सेंट्रल बैंक इंडिया की एमडी और सीईओ मातम वेंकटराव को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीआरपीएफ के महानिदेशक का अतिरिक्त भार किसने संभाला है? कुलदीप सिंह। नेक्स्ट, किस राज्य में एयर कार्गो सेवा की शुरुआत की गई है? नागालैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, 100 मिलियन इंस्टाग्राम फॉलोअर्स वाले पहले खिलाड़ी विराट कोहली बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी हुरुन की ग्लोबल रीच लिस्ट 2021 में कौन टॉप स्थान पर हैं? तो एलन मस्क जो है पूरे वर्ल्ड में टॉप स्थान पर हैं, जबकि इंडिया में मुकेश अंबानी नंबर 1 पर और ऑल ओवर जो है इनकी रैंकिंग विश्व में 8वें नंबर पर है। किसकी? मुकेश अंबानी की। और एलन मस्क जो है वो नंबर 1 पर हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विषय के साथ विश्व वन्य जीव दिवस मनाया गया? यानी जो विश्व वन्य जीव दिवस है हर साल 3 मार्च को मनाया जाता है। वर्ष 2021 की जो थीम रही वो forest and livelihood sustaining people and planet थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 6 गेंदों पर 6 छक्के लगाने वाले तीसरे बल्लेबाज कोरोन पोलर्ड बन गए हैं जो कि वेस्ट इंडीज़ के कप्तान हैं। Next question, maritime India summit 2021 के अंतर्गत भारत ने किस दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो चाहबार दिवस हर साल 4 मार्च को मनाया जाएगा। इसकी घोषणा मैरीटाइम इंडिया समिट 2021 में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरुणाचल प्रदेश में वैज्ञानिकों ने किस पौधे की नई प्रजाति की खोज की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अल्पाइन पौधे की खोज अरुणाचल के प्रदेश के वैज्ञानिकों के द्वारा खोजी गई है। Next question, harnessing education research and skill development for an Atmanirbhar Bharat विषय पर संबोधित किया है किसने? तो यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। कब? 4 मार्च 2021 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, असम के प्रख्यात और पोषक लाल चावल की असम के प्रख्यात और पोषक लाल चावल की पहली खेप किस राज्य के लिए रवाना कर दी गई है? तो अमेरिका, सॉरी अमेरिका जो है कंट्री, अमेरिका कंट्री के लिए जो असम का जो प्रख्यात चावल है that is लाल चावल, इसको किस देश के लिए रवाना किया गया है? तो यह अमेरिका। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस महासभा ने वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजार वर्ष घोषित किया है? तो संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन असेंबली, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 2023 को, तो इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा घोषित किया गया अंतर्राष्ट्रीय वर्ष कौन सा है? तो आपको याद रखना है वर्ष 2023 को। नेक्स्ट, 4 मार्च 2021 को किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस हर साल 4 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस देश की प्रधानमंत्री स्टीफन लोफवेन के साथ वर्चुअल समिट में हिस्सा लिया है? तो ये स्वीडन के प्रधानमंत्री स्टीफन लोफवेन हैं। Next question, Cambridge Energy Research Associates Week के वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण लीडरशिप पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उड़ीसा के पूर्व मुख्यमंत्री बीजू पटनायक की जयंती पर किसने श्रद्धांजलि अर्पित की? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट, किस राज्य का मुख्यमंत्री शिवराज सिंह का जन्मदिन जो है मनाया गया है? तो ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस पूर्व कप्तान को टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण के 50 साल पूरे होने पर सम्मानित किया गया है? तो यह सुनील गावस्कर हैं, जिनकी उम्र अब इकहत्तर वर्षीय है। ठीक है, तो इन्होंने टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण में जो है 50 साल जो है वो पूरा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेस्ट चैंपियनशिप के लिए किस क्रिकेट टीम ने क्वालिफाई किया है? तो भारत ने टेस्ट चैंपियनशिप के लिए क्वालिफाई किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अहमदाबाद में किस सम्मेलन को संबोधित किया है? तो सम्मेलन का नाम है सैन्य कमांडर सम्मेलन। कब? 6 मार्च 2021 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुड़ महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ पर किया गया? जो कि उस राज्य में पहली बारी जो है यह गुड़ महोत्सव का आयोजन किया गया है, तो उस प्रदेश का नाम है उत्तर प्रदेश। यानी लखनऊ में जो है गुड़ महोत्सव 2021 का आयोजन किया गया और वो भी उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा पहली बार। कब? 6 मार्च 2021 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 10 लाख का नोट जारी करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कितने लाख का? 10 रुपये का नहीं है यहाँ पर, 10 लाख का नोट। तो कौन सी कंट्री है? वेनेजुएला। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के पहले मुख्यमंत्री व भारत रत्न पंडित गोलब सॉरी पंडित गोविंद वल्लभ पंत की 60वीं पुण्यतिथि पर उन्हें याद किया गया? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के जो है ये पहले मुख्यमंत्री रहे हैं। तो उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री का नाम क्या है? Pandit Govind Ballabh Pant. Next question, 7 March 2021 को किस भारतीय महिला पहलवान ने माटियो पैलिकोन रैंकिंग कुश्ती के फाइनल में जीत दर्ज करके 65 किलो भार वर्ग वाली दुनिया की पहली नंबर 1 पहलवान बन गई हैं? तो यह है विनेश फोगाट। नेक्स्ट क्वेश्चन, 8 मार्च 2021 को विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल 8 मार्च को मनाया जाता है पूरे विश्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण ने देश के 112 सबसे प्रदूषित स्थलों में किन तीन राज्यों को जो है वो स्थान मिला है? तो पहले स्थान पर उड़ीसा, दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश और तीसरे स्थान पर दिल्ली है। तो केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण किसमें? देश के 112 सबसे प्रदूषित स्थलों में तीन राज्य जो है वो पहले नंबर पर हैं, यानी तीन राज्य हैं। पहले नंबर पर उड़ीसा है, दूसरे पर उत्तर प्रदेश है, तीसरे पर दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश है। तो इसमें दो राज्य हैं और एक केंद्र शासित प्रदेश। राज्य पहले नंबर पर उड़ीसा और दूसरे पे उत्तर प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 8 मार्च 2021 को बच्चों को सरकारी स्कूल में 100% नामांकन कराने के लिए प्रवेशोत्सव क्या है? प्रवेश उत्सव जो है यह किस राज्य ने शुभारंभ किया है? तो प्रवेश उत्सव जो है यह बिहार राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है।
नेक्स्ट, किस भारतीय पहलवान ने माटियो पेलिकोन को रैंकिंग कुश्ती सीरीज में स्वर्ण पदक जीत लिया है एवं अपने यह वर्ग में वे विश्व के नंबर वन रैंकिंग पहलवान बन गए हैं? That is Bajrang Punia. Next question, rapid प्रारूप में गत विश्व शतरंज चैंपियंस कोनारू हम्पी को महज पंद्रह साल की उम्र में किस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो वर्ष की श्रेष्ठ वीसीसी भारतीय महिला खिलाड़ी हैं, इनका नाम क्या है? कोनारू हम्पी, ठीक है, जिनकी उम्र मात्र पंद्रह साल की है और इन्हें विश्व शतरंज चैंपियनशिप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आठ मार्च 2021 को प्रसिद्ध कन्नड़ कवि का चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया, तो उनका नाम क्या था? तो एन एस लक्ष्मी नारायण भट्ट, जो कि प्रसिद्ध कन्नड़ कवि रहे, इनकी उम्र चौरासी वर्ष थी, इनका हाल ही में निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण भारत की एक मिलियन महिलाओं की सहायता के लिए गूगल ने किस नए प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस प्लेटफॉर्म का नाम है वुमेन will web, ठीक है, क्या नाम है? वुमेन will web है, जो कि गूगल के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में ग्रामीण भारत की एक मिलियन महिला, महिलाओं की जो है सहायता के लिए हाल ही में एक प्लेटफॉर्म जिसका नाम विमेन will web है, किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो आपको याद रखना है गूगल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश, देश की किस राज्य में पहला वन चिकित्सा केंद्र खोला गया है? तो उत्तराखंड राज्य में देश का पहला वन चिकित्सा केंद्र खोला गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है, ये पूरे देश का पहला जो है वन चिकित्सा केंद्र है, कहाँ खोला गया है? उत्तराखंड में। Next question, Swiss badminton open 2021 का विजेता बनी, इनका नाम क्या है? तो यह है केरोलिना मारिन, जो कि स्पेन की हैं, जबकि उपविजेता यानी जिनको हराया इन्होंने, या उपविजेता रही पीवी सिंधु अपने भारत की। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर यानी 8 मार्च 2021 को, जो कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है, इस अवसर पर पूरे देश में सर्वाधिक महिलाओं का कोरोना टीकाकरण करने वाला पहला जो राज्य बना है वह है बिहार। एक लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ दो महिलाएं को जो है यहाँ पर कोरोना का टीकाकरण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत बांग्लादेश के बीच बने कौन से सेतु का जो है उद्घाटन किया है? तो इस सेतु का नाम है मैत्री सेतु, जो कि फेनी नदी पर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी के आईसीसी के February 2021 महीने के सर्वश्रेष्ठ जो खिलाड़ी बने हैं वह कौन हैं? तो इनका नाम है रविचंद्रन अश्विन, जो कि भारत के जो है भारतीय ऑफ स्पिनर है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने अपने पद से त्यागपत्र दे दिया है? तो उत्तराखंड राज्य के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, नए मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत को बनाया गया है। कमेंट करके बताइए कि उत्तराखंड राज्य का जो है वो गठन कब किया गया, प्लस वहाँ के राज्यपाल कौन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी सेवाओं के लिए एक हेल्पलाइन नंबर 139 किसके द्वारा जारी किया गया है? तो भारतीय रेलवे के द्वारा। नेक्स्ट, मुंबई के नवल डॉकयार्ड में एक कार्यक्रम के दौरान किस सबमरीन को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है? तो ये I N S Karanj है, जो कि स्कॉर्पियन क्लास की सबमरीन है। नाम क्या है? I N S Karanj. Next question, film the white tiger में अहम रोल निभाने वाली अभिनेता आदर्श गौरव को किस अवार्ड की बेस्ट एक्टर कैटेगरी में नॉमिनेट किया गया है? तो बाफ्टा अवार्ड में। नेक्स्ट, पेप्सिको को पूर्व कार्यकारी अध्यक्ष इंदिरा नूई, यानी पेप्सिको की जो पूर्व कार्यकारी अध्यक्ष इंदिरा नूई प्लस अमेरिकी प्रथम महिला मिशेल ओबामा और फुटबॉलर जो है मिया हम सहित 9 महिलाओं का किसमें चयन किया गया है? तो राष्ट्रीय महिला हॉल ऑफ फेम 2021 के लिए चयन किया गया है। उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत दो के दसवें मुख्यमंत्री होंगे। सरकार यानी जो है 10 मार्च 2021 को सरकार में रहते हुए प्रादेशिक सेना में जो कैप्टन बनने वाले पहले सांसद बन गए हैं, इनका नाम क्या है? अनुराग ठाकुर। नेक्स्ट, थॉमस बाक को किस वर्ष तक के लिए पुनः अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का अध्यक्ष चुना गया है? तो वर्ष 2025 तक के लिए। अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती को सरकार ने किस श्रेणी की सुरक्षा प्रदान की है? तो वाई श्रेणी की। अच्छा, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि जो बॉलीवुड में जो सबसे पहले जो है जो वाई श्रेणी दी गई है वो किस अभिनेता या अभिनेत्री को प्रदान की गई है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा पहली बार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, international federation of film archives 2021 award पहली बार किस भारतीय अभिनेता को प्रदान किया जाएगा? अमिताभ बच्चन। कौन सा केंद्रीय बल का बावनवां स्थापना दिवस, that is औद्योगिक सुरक्षा बल जो है वो इसका जो है बावनवां स्थापना दिवस जो है मनाया गया कब? 10 मार्च 2021 को। औद्योगिक सुरक्षा बल का गठन कब किया गया था? कमेंट करके जरूर बताइए। ग्लेनमार्क फार्मा कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर कौन से क्रिकेटर को नियुक्त किया है? तो ये हैं रोहित शर्मा। रोहित शर्मा किस कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? Glenmark pharma company. Next, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसके द्वारा लिखित भागवत गीता के जो है ई बुक संस्करण जो है वो लॉन्च किया है? तो ये स्वामी चिन्मयानंद के द्वारा लिखी गई जो है ये भागवत गीता है, जिसका ई बुक संस्करण प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रजापिता ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की तिरानवे वर्षीय जो मुखिया का निधन हो गया तो उनका नाम क्या था? तो राजयोगिनी दादी हृदय मोहिनी था। एग्जाम के क्वेश्चन में बन सकता है कि राजयोगिनी दादी हृदय मोहिनी का हाल ही में तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया, वो कौन थी? तो ये जो है मुखिया थी प्रजापति ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय अभिनेत्री को यंग ग्लोबल की डब्ल्यू एफ एफ सूची में जगह दी गई है? तो दीपिका पादुकोण को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अफ्रीकी देश आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री का कैंसर के कारण छप्पन वर्ष की उम्र में निधन हो गया, उनका नाम क्या था? तो हामिद बाकायोका। क्या नाम था? हामिद बकायोको। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीसीसीआई ने वर्ष 2021 में आईपीएल की स्पॉन्सरशिप किस कंपनी को पुनः दे दिया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस कंपनी का नाम है वीवो कंपनी और ये जो करार है 2023 तक बना रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेस्ट इंडीज़, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेस्ट इंडीज़ टेस्ट टीम का नया कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो वेस्ट इंडीज़ टेस्ट टीम के जो नए कप्तान हैं इनका नाम है क्रेग ब्रेथवेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस थीम के साथ विश्व किडनी दिवस मनाया गया? तो हर साल विश्व किडनी दिवस 11 मार्च को मनाया जाता है। वर्ष 2000 की थीम जो रही वो living well with kidney disease. Next question, international में जो है दस हज़ार रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेट कौन बनी है? तो पहली भारतीय महिला जो क्रिकेटर बनी है दस हज़ार रन बनाने वाली यह है मिताली राज। ये अपना रिकॉर्ड बनाती रहती। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, 12 मार्च 2021 को क्वाड देश, क्वाड देश में कौन कौन से देश हैं आप देख सकते हैं, भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान के संगठन की पहली वर्चुअल मीटिंग में किस क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने की चर्चा हुई है? तो यह जो है हिंद प्रशांत क्षेत्र की स्वतंत्र, मुक्त और समावेशी बनाने के लिए सहयोग बढ़ाने पर। नेक्स्ट, 12 मार्च 2021 को आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष के जश्न के लिए किस महोत्सव की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दांडी मार्च को झंडी दिखाकर किया गया? तो आज़ादी का अमृत महोत्सव, इंपॉर्टेंट, इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान में किस चीनी ऐप को प्रतिबंधित कर दिया गया? टिकटॉक, इंडिया में ऑलरेडी बैन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2020 में 18 भाषाओं में किस पुस्तक को सर्वाधिक पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये कविता की 10 पुस्तकें हैं जिसमें कहानी 3 और निबंध 2 हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के लिए टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले बॉलर कौन बन गए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनका नाम है युजवेंद्र चहल। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में सेवा कुंज आश्रम का उद्घाटन किसने किया है? तो राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने सेवा कुंज आश्रम का उद्घाटन किया है। तो क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद द्वारा सेवा कुंज आश्रम का उद्घाटन किया गया है, यह किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 कितने लोगों को प्रदान होंगे? तो 20 हस्तियों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथे वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव का संबोधन जो है वह किया गया है किसके द्वारा? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, तिरसठवें ग्रैमी अवार्ड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो तिरसठवां ग्रैमी अवार्ड्स है इसमें जो है किस सिंगर ने रिकॉर्ड अट्ठासवीं, अट्ठाईसवीं क्या है, ट्वेंटी एट है, अट्ठाईसवीं अट्ठाईसवीं बार इस अवार्ड को अपने नाम किया है? तो यह है बियांसे। कौन है? Beyonce Knowles. Next question, Tamil Nadu की कौन सी तलवारबाज टोक्यो ओलंपिक टिकट हासिल करने वाली पहली भारतीय बन गई हैं? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि एक महिला है ये, तो इनका नाम है सी ए भवानी देवी। ठीक है, क्या है? सी ए भवानी देवी हैं, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस एक खुराक वाली कोरोना वैक्सीन को इमरजेंसी यूज़ की मंजूरी दे दी गई है? ये Johnson and Johnson. Next question, United News of India that is UNI का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये सागर मुखोपाध्याय। नाम क्या है? सागर मुखोपाध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने इन्वेस्ट इंडिया कार्यक्रम के अंतर्गत निवेशकों के लिए किस पोर्टल को विकसित किया है? तो आत्मनिर्भर निवेशक मित्र पोर्टल, जो कि इन्वेस्ट इंडिया कार्यक्रम के अंतर्गत डेवलप किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काला नमक चावल महोत्सव उत्तर प्रदेश काला आ, काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन जो है वो किया गया है, तो यह उत्तर प्रदेश की सिद्धार्थ ज़िले में। ठीक है, अभी आपने देखा कि जो असम राज्य का जो लाल चावल था वो किस देश के लिए रवाना किया गया था, तो वो अमेरिका। ठीक है, तो ये यहाँ पर काला नमक चावल है। काला नमक चावल महोत्सव जो है वह किस राज्य में आयोजित किया गया? तो यह सिद्धार्थ जिले जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेटर अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन हज़ार रन बनाने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो दुनिया के पहले खिलाड़ी बने हैं टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन हज़ार रन बनाने वाले, इनका नाम है विराट कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय महिला क्रिकेटर वनडे क्रिकेट में सात हज़ार रन बनाने वाली दुनिया की पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी? That is Mithali Raj. Next question, Padma Bhushan पुरस्कार से सम्मानित जाने माने चित्रकार का पंचानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया, तो इनका नाम क्या है? लक्ष्मण पाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस फुटबॉल क्लब ने एटीके मोहन बागान को हराकर पहली बार आईएसएल 2020-21 का खिताब जीत लिया है? तो मुंबई सिटी एफसी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोक्ता मामले खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने प्रवासी मजदूरों की मदद के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? तो मेरा राशन ऐप। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 मार्च 2021 को अल्टीमेट खो खो का आधिकारिक प्रसारणकर्ता कौन बना? तो यह है सोनी पिक्चर्स। ठीक है, यानी सोनी पिक्चर्स को खो खो का आधिकारिक प्रसारणकर्ता बनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में 2011-15 और 2016 से 20 के बीच हथियारों की आयात में रसिया और अमेरिका से कितने फीसद की कमी आई है? तो देश में 2011 और 15 की अगर बात की जाए तो देश में 2011 और 15 की अगर तुलना करेंगे तो तैंतीस फीसद की कमी आई है, जबकि 2016 और चौबीस बीस के बीच की बात करेंगे तो चौवालीस फीसद की कमी आई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश यूनाइटेड अरब अमीरात को पीछे छोड़ करके भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका। दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट। जापान एवं ऑस्ट्रेलिया ने किस तरीके के कोयले से हाइड्रोजन का उत्पादन किया है? तो यह भूरे कोयले की जो है ये जो टाइप है भूरा कोयला, उससे जो है इन्होंने हाइड्रोजन का उत्पादन किया है। किसने? भारत और ऑस्ट्रेलिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरदीप सिंह बाराड़, हरदीप सिंह बाराड़ को जो है किसका राष्ट्रीय प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो यह है किया मोटर्स। नेक्स्ट, किन दो किन देशों के खतरनाक ब्लड क्लॉट्स के उत्पन्न होने के कारण कोरोना वैक्सीन एस्ट्राजेनेका के उपयोग पर रोक लगा दिया गया है? तो ये है नामालूम। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व भारतीय क्रिकेटर कपिल देव को किस बोर्ड के सदस्य के रूप में चुना गया है? तो भारतीय पेशेवर golf tour that is PGTI. अंतर्राष्ट्रीय कानून बनाने वाले संघ का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो दुर्वते पचेको को। किस स्टार फुटबॉलर ने 770 गोल दागकर पेले के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है? यानी पहले का जो रिकॉर्ड था वो सात सौ सड़सठ था, अब इन्होंने 770 गोल दाग करके, ठीक है, तो इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ दिया। ऐसा करने वाले वो पहले फुटबॉलर बन गए हैं। इनका नाम है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। नेक्स्ट, भारत के लिए टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले बॉलर कौन बन गए हैं? तो इनका नाम है युजवेंद्र चहल। पॉक्सो एक्ट के तहत किशोर की उम्र 18 वर्ष से घटाकर कितना करने की सिफारिश केंद्रीय सांसद आनंद शर्मा की अध्यक्षता वाली समिति ने की है? तो 16 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे प्रदूषित राजधानी कौन रहा? तो ये है दिल्ली। किस राज्य में मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति उद्यम योजना में 50% अनुदान के साथ 10 लाख ऋण देने का प्रावधान किया है? तो यह बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दिवस के रूप में मनाया गया है 16 मार्च 2021 को? तो राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस हर साल 16 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा विधानसभा ने हरियाणा योग आयोग स्थापना के उद्देश्य से किस विधेयक को पारित किया है? तो इस विधेयक का नाम है हरियाणा योग आयोग विधेयक 2021। गर्भपात की अधिकतम मंजूर सीमा मौजूदा में 20 हफ्ते से बढ़ाकर 24 हफ्ते करने के लिए किस विधेयक को लोकसभा में पारित किया है? तो गर्भ के चिकित्सकीय समापन संशोधन विधेयक 2020 को। इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन को टीबी को खत्म करने वाली किस बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो इस, इस बोर्ड का नाम है stop TB partnership board. Next question, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस मेले को राजकीय मेले का दर्जा दिया है? तो रंगोत्सव जो मेला है, जो कि राजधानी की नगरी बरसाना में जो है ये होता है रंगोत्सव मेला, इसको जो है राजकीय मेले का दर्जा दिया गया है। खासकर यूपी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा फार्म बनाने की घोषणा किस कंट्री ने की है? तो यह सिंगापुर है। कौन सी country? Singapore. Most important question, क्योंकि दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ जो है ये सोलर ऊर्जा फार्म होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, SERB महिला उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित कौन किए गए हैं? तो वैज्ञानिक डॉक्टर सोनू गांधी। क्या नाम है? यह है डॉक्टर सोनू गांधी, जो कि साइंटिस्ट हैं, N I A B Hyderabad. Next question, 18 March 2021 को बिहार, बंगाल व उड़ीसा की संयुक्त कानून से चल रहे सिविल कोड का संचालन के बदले बिहार ने किस विधेयक को पेश किया है? तो बिहार सिविल न्यायालय विधेयक 2021 को। किस देश के प्रधानमंत्री मार्क रूटे ने चुनाव में लगातार चौथी बार जीत दर्ज की है? तो नीदरलैंड के जो है ये प्रधानमंत्री, नाम क्या है? Mark Rutte. Next question, TV serials Ramayan में राम का किरदार निभाने वाले अभिनेता अरुण गोविल किस पार्टी में शामिल हुए हैं? सिंपल सी बात, Bharatiya Janata party. Next question, corona के बढ़ते संक्रमण के कारण किन राज्य के बीच अंतर्राष्ट्रीय बस सेवा को 31 मार्च तक अस्थायी रूप से बंद कर दिया है? तो महाराष्ट्र एवं मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन चार टेबल टेनिस खिलाड़ियों ने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया है? तो इनका नाम है शरत कमल, जी साथियान, मनिका बन्ना एवं सुतीर्था मुखर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में अब कार व चार मंजिला मकान बनाने वाले भी गरीब माने जाएंगे? यानी जिनके पास कार होगी और चार मंजिला मकान भी होगा वह गरीब माने जाएंगे। ऐसा किस राज्य में कहा जा रहा है? तो हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्यारहवें CII राष्ट्रीय HR उत्कृष्टता पुरस्कार 2020-21 में NTPC को किस पुरस्कार से जो है वो सम्मानित किया गया? तो ये है रोल मॉडल पुरस्कार से। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के रक्षा मंत्री लॉय ऑस्टिन भारत के दौरे पर हैं? तो ये अमेरिका के हैं। अमेरिका के रक्षा मंत्री कौन है? Lloyd Austin. Next question, विश्व भर में किस दिवस को मार्च के तीसरे शुक्रवार को मनाया गया? तो विश्व भर में जो है यानी जो दिवस होगा मार्च का जो तीसरा शुक्रवार होगा वह किस रूप में मनाया गया है? तो यह वर्ल्ड स्लीप डे। कौन सा? World sleep day 2021। Next question, Jammu Kashmir में किस नदी पर दुनिया का सबसे ऊंचा पुल, जिसकी ऊंचाई जो है तीन सौ उनसठ मीटर है, इसका निर्माण किया गया है? तो जम्मू कश्मीर में बनाया गया है किस नदी पर? तो आपको याद रखना है चिनाब नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्षा मंत्री ने
रक्षा मंत्रालय ने भारतीय सेना के लिए 4960 Milan two T anti tank guided missile, यहाँ पे गाइडेड, ठीक है, गाइडेड लिखा है, गाइडेड मिसाइल के सौदा किसने किया है? तो ये भारत डायनामिक्स लिमिटेड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 12 मुकाबलों में यानी लगातार 12 मुकाबलों में जीत दर्ज करने वाले मुक्केबाज नाम क्या है? विजेंदर। इनको जो है रूस के किस मुक्केबाज ने बैटल ऑफ शिप मुकाबले में हरा दिया? तो आर्टिस लोपशान। क्या है? आर्टिस लोपशान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंजानिया देश की पहली जो महिला राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है, इनका नाम क्या है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये महिला अपॉइंटमेंट, इंटरनेशनल महिला अपॉइंटमेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, और वो देश की पहली महिला है, ठीक है। तो इनका नाम है सामिया सुलहू। सामिया सुलहू को तंजानिया देश की पहली महिला राष्ट्र रूप में जो है चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने खेलों के प्रति बच्चों को आकर्षित करने के लिए 100 नर्सरी अकादमी खोलने की घोषणा की है? तो यह है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर पश्चिम रेलवे के अजमेर मंडल को रेलवे बोर्ड द्वारा जारी किस इंडेक्स में पहला स्थान प्राप्त किया है? तो यह है की परफॉर्मेंस इंडेक्स। कौन सी है इंडेक्स है? की performance index, that is K P I। इसमें जो है उत्तर पश्चिम रेलवे ने जो अजमेर मंडल है इसने जो है पहला स्थान प्राप्त किया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व गौरैया जो दिवस है हर साल 20 मार्च को मनाया जाता है। विश्व गौरैया दिवस हर साल कब मनाया जाता है? 20 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के प्रधानमंत्री को 2 दिन पहले चीनी टीका लगाने के बाद कोरोना पॉजिटिव हो गए? ठीक है, तो ये है पाकिस्तान, ठीक है, यानी चीनी टीका यानी जो कि चाइना कंट्री के द्वारा भेजा गया वैक्सीन रहा होगा, इन्होंने लगाया और ये जो है कोरोना पॉजिटिव हो गए वैक्सीन के बाद भी। तो ये हैं पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में 7.2 तीव्रता से भूकंप आया? कब? 20 मार्च 2021 को। तो यह जापान टोक्यो में। नेक्स्ट क्वेश्चन, खादी ग्रामोद्योग आयोग ने ढाका भारतीय उच्चायोग को खास तौर पर डिजाइन की गई कितने मुजीब जैकेटों को आपूर्ति की है? तो 100 मुजीब जैकेट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय नौसेना की सर्वाधिक सुसज्जित किस इकाई का डायमंड जुबली मनाया गया है? तो I N A S thirty. Next question, विश्व में जो है 21 मार्च को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो विश्व कविता दिवस या विश्व वानिकी दिवस जो है हर साल 21 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत रत्न किस शहनाई वादक की जयंती पर देश ने उन्हें नमन किया? Important question, that is Bismillah Khan. Next question, यहाँ पे तृणमूल, ठीक है, यानी Trinamool Congress that is TMC के सांसद शिशिर अधिकारी किस पार्टी में शामिल हुए? तो भारतीय जनता पार्टी। वहाँ सब भारतीय जनता पार्टी में तो शामिल किए जा रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी के करियर में under 19 world cup, T twenty world cup, one day world cup, IPL trophy, champion trophy, T twenty और पहली बार आयोजित हुई रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज का खिताब जीतने वाली टीम का हिस्सा रहे हैं? That is Yuvraj Singh. तो याद रखना है under 19 world cup, T twenty etcetera, ठीक है। तो इसको याद रखना है, ये कौन है? युवराज सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोड सेफ्टी वर्ल्ड जो सीरीज है ये किसने जीती है? तो ये है इंडिया लीजेंड्स। इंडिया लीजेंड्स ने जीती है। किसको हरा करके? श्रीलंका लीजेंड्स को, ठीक है। यानी उपविजेता जो है श्रीलंका लीजेंड्स है, जबकि विजेता India legends road safety world series को। नेक्स्ट क्वेश्चन, तंजानिया की महिला जो राष्ट्रपति बनी इनका नाम क्या है? तो सामिया सुलहू, ठीक है। तो अभी आप पढ़ के आए हैं कि ये जो है तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति भी बनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार दिवस जो मनाया गया है इस वर्ष का जो थीम है वह जल जीवन हरियाली है। और बिहार जो दिवस है वो हर साल कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को। बिहार की स्थापना कब हुई थी, यानी बिहार राज्य का गठन कब किया गया था, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 22 मार्च 2021 को विश्व में किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो विश्व जल दिवस है। इंपॉर्टेंट डे है, याद रखना है कि हर साल विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रख्यात ओडिसी नृत्यांगना का 86 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो इनका नाम था लक्ष्मी प्रिया महापात्र, जो कि 86 वर्ष की उम्र थी, जो कि एक उड़िया की जो है यानी ओडिसी जो है ये नृत्यांगना थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली में उपराज्यपाल को ज़्यादा शक्तियां प्रदान करने के लिए लोकसभा में किस विधेयक को पारित कर दिया गया? तो सिंपल सी बात है, ये विधेयक जो है अब राज्यसभा में भी पारित हो गया है, तो ये कानून बन चुका है। इस का जो नाम है वह है दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र संशोधन विधेयक 2021। नेक्स्ट क्वेश्चन, 22 मार्च 2021 को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2020 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? तो यह है कंगना रनौत। फिल्म पंगा यो मणिकर्णिका के लिए इनको जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2020 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का विजेता किसे घोषित किया गया? तो ये जो सर्वश्रेष्ठ जो फिल्म है इसका नाम है छिछोरे, जो कि हमारे बीच में नहीं रहे सुशांत सिंह राजपूत जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2019 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसने जीता है? तो बेहतरीन एक्टर मान जो है ये मनोज बाजपेयी ने जो है ये जीता है। किस फिल्म के लिए? फिल्म का नाम है भोसले, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जो सड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार रहा उसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार कंगना रनावत, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मनोज बाजपेयी, सर्वश्रेष्ठ फिल्म का जो पुरस्कार दिया गया वो छिछोरे के, ठीक है, किसके? छिछोरे के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
23 March 2021 को विश्व में किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो विश्व मौसम विज्ञान दिवस, शहीद दिवस और सर्वोदय दिवस, ये सभी जो तीनों दिवस हैं ये हर साल 23 March को मनाए जाते हैं। जबकि जो विश्व जल दिवस है, अभी हम पढ़ के आए हैं कि हर साल 22 March को मनाया जाता है। ठीक है, क्या विश्व जल दिवस अभी यहाँ पर पढ़ के आए। ठीक है, तो और जो है शहीद दिवस हो या विश्व मौसम विज्ञान दिवस या सर्वोदय दिवस, ये तीनों जो दिवस हैं ये हर साल 23 March को मनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देश में किनकी जयंती के अवसर पर देश के लोगों के नमन कर जो है श्रद्धांजलि अर्पित की है, यानी देश के लोगों ने जो है वो नमन करके जो है श्रद्धांजलि अर्पित की है। तो किसकी जयंती पर? यह है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और शहीद आजम सरदार भगत सिंह जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में किस दिवस को मनाया गया, यानी विश्व में जो 24 March है वह किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो इंपॉर्टेंट डे है जो टीबी दिवस है, यानी विश्व जो यानी वर्ल्ड टीबी डे या विश्व क्षय रोग जो दिवस है वह हर साल 24 March को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट डे है, इसको याद रखने हैं सब। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा फुटबॉलर फ्रेंच लीग वन में 100 गोल दागने वाले सबसे युवा फुटबॉलर बन गए हैं, जिन्होंने सेंट एटीने के हेरवे रेवेली का बावन वर्ष का रिकॉर्ड तोड़ दिया है? तो ये है काइलियान एम्बापे, इनका नाम है काइलियान एम्बापे। ठीक है, याद रखना है नाम इनका, काइलियान एम्बापे, जो कि फुटबॉलर फ्रेंच लीग वन में 100 गोल दागने वाले सबसे युवा फुटबॉलर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने देश भर में सार्स कोव टू की जीनोमिक निगरानी के लिए किसकी स्थापना करने की घोषणा की है? तो जीनोमिक्स कंसोर्टियम का जो है ये स्थापना की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वरिष्ठ आईएएस इसके जोशी की किस पहली हिंदी किताब का विमोचन केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया? तो यह है एक प्रतिध्वनि जन केंद्रित शासन। नेक्स्ट क्वेश्चन, 25 March 2021 को गूगल के किस वाइस प्रेसिडेंट ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो इनका नाम है सीजर सेन गुप्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन, 25 March 2021 को किस भारतीय निशानेबाज मिश्रित जोड़ी ने 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीत लिया है? इनका नाम है सौरभ चौधरी एवं भन सौरभ चौधरी एवं मनु भाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोविशील्ड टीका यानी कोविशील्ड जो वैक्सीन है इसकी दूसरी डोज 4 से 6 सप्ताह के बदले कितने सप्ताह में दी जाएगी? तो ये 6 से 8 सप्ताह के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी पुरस्कार 2020 किन्हें प्रदान किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो यह बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को, जो कि बांग्लादेश के हैं, इनको गांधी पुरस्कार 2020 जो है वो प्रदान किया गया है। बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी पुरस्कार 2019 किन्हें प्रदान किया गया है? तो ये दिवंगत यानी जो लेट यानी ये अब हम बीच में नहीं रहे, तो इनका नाम है सुल्तान काबूस बिन शैद अल शैद, जो कि ओमान के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, The project tennis high court championship में कौन पुरुष और कौन महिला वर्ग में चैंपियन बन गए हैं? किसमें? The project tennis high court championship में। तो अगर बात की जाए पुरुष में तो ये हैं रश्मिका भामीदीप्त जो कि तेलंगाना, और महिला वर्ग में अर्जुन काधे जो कि महाराष्ट्र। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ये महिला ये हैं, क्या है, रश्मिका भामी दीप्ति तेलंगाना की, जबकि पुरुष में अर्जुन कांधी महाराष्ट्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के कारण भारत के वंदे भारत मिशन के तहत कितने लोगों को स्वदेश वापस लाया गया? तो ये है सड़सठ पॉइंट यानी सड़सठ दशमलव पाँच मिलियन से अधिक जो लोग हैं वह वंदे भारत मिशन के तहत जो है भारत वापस लाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 दुनिया का सबसे खुशहाल देश चौथी बार कौन बना है? तो यानी विश्व जो हैप्पीनेस जो रिपोर्ट जो जारी की गई है इसमें सबसे टॉप पर कौन सा कंट्री है? आपको याद रखना है फिनलैंड है, जो कि चौथी बार लगातार जो है इस टॉप पर है। भारत का अगर बात किया जाए, भारत की जो रैंकिंग है वह एक सौ उनतालीसवीं रैंक है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में किस वर्ष को विश्व में जो है विश्व रंगमंच दिवस वह किस दिन जो है मनाया गया है? तो आपको याद रखना है कि विश्व रंगमंच दिवस है हर साल 27 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एनपीपीए ने पेटेंट रहित मधुमेह दवाओं सहित कितने दवाओं का मूल्य निर्धारित कर दिया है? तो इक्यासी दवाओं का। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्षा मामलों की वेबसाइट मिलिट्री डायरेक्टर रिपोर्ट के अनुसार सबसे ताकतवर सेना किस देश की है? तो सबसे ताकतवर सेना जो है वह चाइना की है, उसके बाद अमेरिका, उसके बाद चाइना और अपना भारत जो है वो चौथे नंबर पर है। यानी मिलिट्री ताकतवर मिलिट्री के हिसाब से भारत की रैंकिंग कितनी है? चौथे नंबर की, जबकि चाइना फर्स्ट पर है। किसके हिसाब से? रक्षा मंत्रालय मामलों की जो वेबसाइट है वो है मिलिट्री डायरेक्ट रिपोर्ट के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस चक्का फेड़ खिलाड़ी ने पैंसठ पॉइंट जीरो सिक्स नए राष्ट्रीय रिकॉर्ड के साथ इस साल होने वाले टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया है? तो इनका नाम है कमलप्रीत कौर। कौन है? कमलप्रीत कौर। नेक्स्ट, विश्व बैंक ने किस देश की मदद के लिए 200 कर मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता राशि प्रदान करने की घोषणा की है? बांग्लादेश। नेक्स्ट, ईपीएफओ ने January 2021 में मही 2021 के महीने में निवल ग्राहक जो जोड़े हैं नए वो हैं तेरह दशमलव छत्तीस लाख निवल ग्राहक। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी कंपनी ईईएसएल की शाखा कन्वर्जेंस एनर्जी सर्विसेज लिमिटेड ने ग्रामीण परिवारों को दस रुपये में एलईडी बल्ब उपलब्ध करवाने के लिए किस योजना को शुरू किया है? जिसका नाम है ग्राम उजाला योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रायोजित वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में किस देश को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो यह फिनलैंड को। अभी आप वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स की रिपोर्ट में भी फिनलैंड को जो है कितना स्थान प्राप्त हुआ था पहला, जबकि इंडिया की जो रैंकिंग थी वह एक सौ उनतालीसवीं रैंक पर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट्सएप के भुगतान सेवा प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो व्हाट्सएप सेवा जो भुगतान यानी ये भी यूपीआई की तरह है, तो ये है इसको जो, जो प्रमुख नियुक्त किए गए हैं दोस्तों, इनका नाम है मनीष महात्मे। नाम क्या है? Manish Mahatme. Next question, RBI ने किस बैंक पर दो करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो यह भारतीय स्टेट बैंक। नेक्स्ट, पूर्वी अफ्रीकी देश केन्या ने अपने किस खेल पड़ोसी देश के साथ समुद्री विवाद पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आईसीआई की कार्यवाही में भाग लेने से इनकार कर दिया है? तो यह है Somalia. Next question, stop TB partnership board का चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो इनके हैं chairman doctor Harshvardhan. Next and last question, एक अप्रैल 2021 को किस देश में कारों में चालक के साथ वाली सीट के लिए एयरबैग को अनिवार्य कर दिया गया है? तो यह है भारत कंट्री में। ठीक है।
दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें दोस्त, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होता रहे। पीडीएफ फाइल के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ सकते हैं। एट द रेट ओ एस की टेलीग्राम चैनल आप जो है सर्च बॉक्स में जाइए और टाइप कीजिए ओ एस की टेलीग्राम, लिंक मिल जाएगा। आप इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं। Thanks for watching, God bless you all.